पेंग के बाहर बैक खीच कर सेकेंड भर में गायद हो जागें। सोनी की दुकान होकर, बस टेंड के पास, शॉपिंग मॉल्स में, सिनेमा हॉल्स में। इस तरह की कई चोरियां हो रही हैं। लोगों में देशत हैं। और पिछले 10 दिनों में 13 रिपोर्ट लिखवाई गए हैं। इसे किसी भी तरह में स्टॉप करना है। देशेती है। धुप सुप सुप सर, शौक का एक्सप्रेशन बाद में देना, पहले ने लॉक अप में डालिये एई, लॉक अप में डालो इने जंडे मारो इने सर, आज तक उन्हों ने जो चुराया, उस अब इन से वापस लेड़े आज रख चोड़े, तुझे नहीं चोड़ेंगे अब बड़े भाई, तुम लंबे हो, बैग जल्दी से जाकर शीजो पीशा से आदे, जाओ तीन महिनों से इन्हों ने हमारा पसीना छोड़ा दिया था और तुमारे जैसे बच्चे नहीं ने पकड़वा दिया यह बच्चा नहीं है सर, लोफर है यह लोफर पुलीस वाला बन गया तो धमाका हो जाएगा अब तुम्हें कोई नहीं रोक सकता है king मैं तुम्हें माबाप से बात करूँगा और तुम्हें पुलीस वाला बनाऊगा मैरे माबाप नहीं है, इस दुनिया में मैं अकेला हूँ तो फिर मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें पुलिस वाला बनाऊगा सची सर एई भरत, यह शंकर है, हमारे साथ ही रहेगा अबसे यह तुम्हारा ही घर है, ठीक है ना? ठेंक यू सर सर क्यूं कह रहे हो, चाहो तो पिता जी बुला सकते हो सुना, अबसे तुम्हें एक दूसरे का खयाल रखना होगा क्योंकि तुम्हारा खयाल रखने के लिए तुम्हारी मा जो नहीं है अब जिस रास्ते पर चले, उसमें किसी कर नक्सान नहीं वहाँ जाए अरे शंकर, तुम खागर बताओ कैसा है बढ़िया है ना, तब तुम्हें कैसा लगा तुम्हें कैसा लगा चेक मेट, तो कंप्यूटर से भी ज्यादा पास्ट हो, माइंड गेम में तुम मास्टर हो बिटा, मास्टर हम तयारे बापा, आज परिक्षा है ना, जा कर भगवान का अशिर वाते है यह क्या कर रहे हो, मेरे भगवान तो आप ही है अज अज ओआख बगवान तो भगवान तो आपके है देखे हो सरु, ये नंने कैसे इसके इसकी निफातन काड़ी भया भया, रुखाया भया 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 बचिछाओ भया भया जाने जया बलागा भया रुखाया बटाचे लेगा तो डाटेंगे इतना गुस्सा की खेलते हुए बच्चे की जान ले ली तुम्हें ज़रा भी रहम नहीं आई सहारा देकर मैं तुम्हें किसी लाइक बनाना चाहता था लेकिन मेरे घलत फैसले से आज एक बच्चे की जान चली गई इस बात का मुझे हमेशा अफसोस नहींगा आज के बाद अपनी मनहुस सुरत तुम मुझे कभी बत इखाना और अगर तुमने कोशिश भी की तो वो धी मेरा आखरी दिन होगा ले जाओ इसे अगर तुम पकड़े गए तो सब कहेंगे कि राजेंद्र जी की बेटे ने खलती किया और पापा उसे सह नहीं पाएंगे तुम राजेंद्र जी के असली बेटे हो और मुझे तुन ने गोड लिया अगर इल्जाम मैं अपने से लिया तो उनकी बदनामी नहीं होगी तुम पापा से इस बारे में कुछ नहीं कोगे प्रॉमिस करो आप जैसे बाल कैदियों में बद्लाओ लाना और इस काबिल बनाना कि आप हमारे इस समाज के काम आ सकें इस जुविनायल होम्स का लक्षे है यहां पढ़ाई के साथ साथ गेम्स और सोशल एक्टिविटीज भी होंगी इन से विधाओं का उप्योग करके आपको दुबारा भविश्य बनाने का मौका दिया जा रहा है तो आल देट बढ़ाई के साथ साथ इक्स्ट्रा केरेकुलर एक्टिविटीज में भी बहुत अच्छा स्कूर किया तो में इस जुविनाल होम का स्वपोर्ट हमेशा मेलेगा तैंकि सिर गोल बोलिस पोलिस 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 सर आप से मिली के लिए इंस्पेक्टर राम परसाद आहें अंधर वेजा एं अंधर बेंगे में सिचुच्वेशन देंब दें खराब हो ते जारी है सर। Mr. Ram Prasad, you are CI. You are given powers by the system. वहाँ कोई सिस्टम से नहीं चलता से. यह अपनके भाई का ड्रीम प्रोजेक्ट है, और इसे रोकेगा तू? यह प्रोजेक्ट परिया वरर के लिए खत्रा है. टेस्ट किये भिना, तुम भस अपना फायदा चाते हो. वकस और गाहँ वालों की परवा किये बिना, केनिकल्स को तुम हावा में छोड़ रहे हो. अगर ऐसा चलता रहा, तो यह जगन नरक बन जाएगे. तो बन जाने दे नरक! शेकर, शेकर, दो! क्यों मार रहे हो इसे? जो मन में आएगा, वो करोगे, क्या? पुलिस का काम हमारी बात सुनना है, क्वेस्चन करने का नाएगे. शेकर! यह देख, तेरी वज़े से भाई का बीप्य बढ़ गया, उन्हें यहां तक आना पड़ा. अब भया! दुनिया में बहुत सी चीज़े मुझे पसंद नहीं है, अभिशेक से एश्वरा की शादी मुझे पसंद नहीं क्या मैं रोक पाया? सचिन तेंडूल करकर रेटायर होना मुझे पसंद नहीं है, क्या वो रोक पाया? अब मेरा प्रोजेक्ट शुरू करना तुझे पसंद नहीं है, तु रोक पायेगा क्या? तुने प्रोजेक्ट के लिए लोगों के बारे में सोचा, अब तेरी मौत के लिए लोगों का क्या मानना है देखते हैं? हे, हमारे एरिया के डेवलेप्मेंट के लिए मैं जो प्रोजेक्ट शुरू करने वाला हूँ से रोकने कि इसने कोशिश किये, अगर इसे बचाने के लिए किसी ने भी हाथ उठाया, तो मैं इसे छोड़ दूगा, ये मत सोचना कि अगर तुमने हाथ उठाया, तो मैं तु तुमने मुझे मार भी दिया, तो भी प्रोजेक्ट शुरू नहीं हो पाएगा, फाइल अल्रेडी कालेक्टर के पास पहुँच चुकी है, उस कलेक्टर का क्या करें? उस कलेक्टर ने एक हफसे बाद ही सुसाइट कर लिया, सर, वहाँ काम करना है तो अपनी इंसानियत मार नहीं होगी, या दामोदर के आगे जुकना होगा, और मैं ये दोनों नहीं कर सकता, सर, प्लीज सर, मेरा ट्रांसफर कर दीजिए, वह अना रेजिगनेशन के दिखलूंगा, यू में गोनाओ, तैंक यू सर, तैंक यू वेरी मच, इस ओके, राम प्रसाद, सर, ऐसा मत समझना कि तुम जो नहीं कर पाए, वो कोई नहीं कर सकता, ठीक है, मैं मानता हूँ कि आज तुमारे एरिये में दामोदर का राज है, लेकिन मेरे पास भी एक पुचाहभी एक टाए ब्रेकिंग न्यूज लॉज एन अडर अपने हाथ में लेने वाले सरकल इंस्पेक्टर शंकर उर्फ एनकाउंटर शंकर के खड़ाब बरताओ की वज़े से डिपार्टमें ने आज उनका ट्रांसफर कर दिया है भाई शंकर का तो ट्रांसफर हो गया डेविड उसकी वज़े से अंडरग्राउंड होकर हमारी जिन्दगी बत्तर हो गई थी बाद नहीं निकलने की वज़े से हमारे लगों को इसकी डिसी हो गया है इसलिए सब के सब खुची जी कर रहा है भाई उस पटनाई की कम्प्लेंट की वज़े से अप उनका शूटाइट साइट आउडर निकला था उसको बीना टपका अप उनको सुकुन नहीं मिले ओई पटनाई कहा है भे वे टीप लोग में भाई उसे यहां निकराओ यहां पुची जाओ एंपटर शंकर? शिया एसाब को सल्यूट करने के बजाए तुम ऐसे गदों की आखड़े हो बे? तुम्हारा ट्रांसपर नहीं हुआ? चुहों को बिल से बाहर निकालने के लिए क्या किया जाता है? चारा डालते हैं? तुम्हें भी मेरे ट्रांसपर का चारा डाला तो तुम पिल छोड़ कर बाहर निकला है पुलीस वाले होते हुए भी तुम चीटिंग करते हो? फिल्म का इंप्रेशन ओडियन्स पर पड़े ना पड़े पंच डायलोक्स का जरूर पड़ता है एक्शन का तो और भी पड़ता है मुर्गा कितना भी तगड़ा क्यों न हो चिकन शॉप पर दम तोड़ी देता है मैंने तुझे कितनी बार समझाया अपनी आधते बदल ले तुने नहीं बदली तो तेरा टिकेट आ गया फिल्म का टिकेट है क्या? तुझे टपकाने का टिकेट आ गया है शूट एट साईट ओर इनकाउंटर तेरे दमकी से आपू तरने वाला नहीं है, आपू नहीं छेर, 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 आज कल हर चुआ उटकर अपना comparison शेर या चीते से करने लग गया है, अब मैं एरिटेट हो रहा हूं, अरे बापरे मैंने क्या फिल्मी डायलोग मारा, डायलोग बहुत हुआ, हाईए! नेक्ट इतम! विचारा मार थाने से पहले इतना चिल्ला रहा है विचारा मार बॉप रहाले इतना है रधर्धरक आच पारे रखारी नाल में अपरे इतनी इतना है विपने ऴुपаш में कांपा जेए अटर्धर इतना छो झाल विचारी लात वाँ व व हुआ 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 है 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 भी ते अच्छे नहीं हो अचिंदी है चल तुर्न कर ठीक है कर दो आर जूसार झाल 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 किसा कलास प्सक्राण आप प्सक्राण ओ स्क्राण वä प्लिट स्क्राण जो आधे घंटे से कोई एक्स्टेंशन नहीं है निल यह निल कैसे हुआ फुल काउंट है अरे का है का फुल काउंट मैंने निल कहा ना यह गलत है तुमारी सेलरी उनके पास है इसलिए वो चीटिंग कर रहे है तू ध्यान देख अहीं कपड़ा ना जल जाए गडबड हुई तो मैडम खाल उधेड़ देंगी रोज मुझसे क्यों आइन करवाते हो सर मुझे और भी दूसे जरूरी काम होते है समझे सर अरे चुपकर जब देखो बहाने ढूंटता रहता है हम लोग अपने समय में एसाई साब के पैर दबाते थे ताइफ़ट से आपके फादर उनकी तरह चपल खाएगा क्यों रे तूने अब तक घर पर केक नहीं पहुंचाया तेरी वज़े से रात का खाना नहीं मिलेगा था गुड मॉर्णिंग सर गुड मॉर्णिंग दक्षिना मूर्ती जी अभी तक तो ठीक ही था सर आप यहाँ पर घुम्निया है या अब मैं यहीं रहूंगा मतलब कल आने वाले सियाई अहाँ वो मैं ही हुई दो साल इनके अंडर काम करने से मुझे बीपी और शुगर के प्र यहां का एट्मासफियर देखकर अंदर जाने का मन कर रहा है इंट्री टिकेट कितने की है मूर्ती जी यह पुली स्टेशन कम और कल्चरल क्लब ज्यादा लगा है यह कौन है सर फिल्म का हीरो लग रहा है हीरो नहीं है बे हमारे नैसी आई फ्रैंकली बताओ शेहर के हालाग कैसे है What to do What not to do सर्या वाट्टव का मतलब ॡ्यूटी के लावे कुछ भी कर सकते है वाट नोट टूडू का मतलब कुछ भी कर सकते हैं बर ड्यूटी नहीं कर सकते हैं लेकिन इसकी वज़े क्या है? इसकी वज़े दामोदर नाम का आदमी नहीं है सर यहां सब उसके मर्जी से होता है सर नहीं माना तो लाइफ खतम हम नाम के पुलीस है सर डरते तो सब उसी से उसके हाथों में हतकडी पेनाने के बजाए हम अपने हाथों में चूनिया पहन कर घूम रहे है दामोदर भाई को चेड़ के काई वो अपना नाग पोड़ रे ले हो उसके पैरों में बढ़के सुकी नहीं रह सकते क्या यह अंदर से हाई कमांड की इतनी तरफदारी कौन कर रहा है बिरियानी राजा अपना कॉंस्टेबल है सर सी आई के लिए बाहर नहीं आया सीम के लिए भी नहीं आएगा सर क्यों यार दामोदर के बातरूम में जलने वाले बर्गल से लेकर उसकी बिजनस डीटेल तक इसे सब नौलज रहती है सलाम सियाई साब पिरियानी रिडिये खाएंगे क्या अरे कौन है यार तू वैसे ही बिखरे बाल वही बचसुरत नाक बहेंस जैसा शरीर गिज जैसी आखे उन जैसा पेट और हाथी जैसे कान सबने कहा था यहां तू ही सबसे काम का आदमी है क्या काम का आदमी हूँ हाँ भाई तू आज तक तो कोई नहीं बोला सच कह रहा हूँ तू मेरी हेल्प करेगा ना थांक यू थांकू चला बता यहां क्या चल रहा है हाथ मिलाओंगे तो आशिरवाद देंगा हाथ मिलाने के लिए धंदो की जानकारी चाहिए मैं तीन शक्त में बताता हूँ ना लिक्कर बिजनिस, बैटिंग बिजनिस, डुब्लिकेट धंदा इन तीनों के हेड अलग अलगे सीनों, फिरंग और संपंगी इन तीनों से अपन के बहुत पुराने रिष्टे हैं ये मचली है और दामोदर मंगर माच इन से हाथ मिलाओगे तो आशिरवाद मिलेंगा लेकिन मैं हाथ कैसे मिलाओंगा आओ, उनको एक हाथ से बिरियानी किलाता हूँ, दूसरे हाथ से दारू पिलाता हूँ तो मैं इच तुम का उनसे मिला सकता हूँ सच मुच आओ रे ओए बिरियानी दामोदर की बात करता हूँ तो इन लोगों में फ्रस्टेशन नजर आता है और तुम में डिवोशन नजर आता है पुलीस में क्रिमिनल के लिए डिवोशन नहीं उसके अगेंस्ट अग्रेशन चाहिए याद रहे ये पुलीस स्टेशन है तुम में से किसी ने यहां जुआ खेला और इसे कल्चरल कलब बनाया तो उसके टुकडे टुकडे करके कुत्तों को खिला दूँगा समझे सर अब तक तुम लोग दामोदर से डर कर ड्यूटी कर रहे थे अब दामोदर को डराने वाली ड्यूटी होनी चाहिए साल का पहला माइना काउंसा होता है जूर ये है सीनो दामोदर के लिक़ बिजनिस का इंचार्ज जैसे इसकी शकल वैसा ही इसका बैंक बैलन्स भी है पिछले दस साल से ये हीरो बनने की कोशिश कर रहा है लेकिन आज तक बेचारे को किसी ने मौका नहीं दिया और तो और कुछ जगाओं पर तो इसे ओडिशन्स देने से भी बैन कर दिया है पर फिर भी हीरो बनने का इसका सपना आज तक नहीं टूटा जून ये सुबाश कामचोर जल्दी काम कर ये क्या है सीनू भाई एक तरफ मंदिर दूसरी तरफ स्कूल बीच में ये दारू की दुकान दारू बहुत ज़रूरी चीज है भाई मंदिर में क्या मिलता है चांती स्कूल में क्या मिलता है यान क्वाटर पिके देखो दोनों मिलेंगे ये सब धंदे तुम बंद कर दो वरना हम पुलिस में कम्प्लेंड करेंगे बाद अच्छे रुके काय को आभी जा के करो बाग याज से रॉक स्टार तुम रॉक स्टार हो ना मुझसे बोल रहे हो हाँ तुम ही से सॉलिड किक पढ़ेंगी इसको यही सुन्दर शकल यही सुप अप फीचर्स बॉडिगार की बॉड़ी और टाइगर की आखे और फिगर तो ऊपर से नीचे तक हीरो बनने के लिए करेक कॉंबिनेशन है घर बोल तो मैं मुंबई से आया हूँ बड़े डिरेक्टर्स के साथ उठना बैठना है मेरा एक दोस्त काफी टाइम से बहुत परिशान है क्योंकि वो मेन लीड की तलाश कर रहा और बात नहीं बन रही है बस छे फीट की हाइट हो और अक्टर सुन्दर हो पुलीस स्टेशन में सब ने कहा कि आप से मिलो इसलिए मैं आपके पास आया हूँ बहुत सी उम्मीदे लेकर उस दोस्त की फिल्म आप कर दो तो मुझ पर एहसा नहीं उनकी फिल्म बनेगी ना C.I. साहिब C.I. नहीं यार मैं शंकू हूँ और अफकोस बनेगी क्यों नहीं बनेगी तो आप इसस शुरू करें क्या फिर क्या C.I. साहब आप अपना हेरो बाद में खोजिये पहले ये दुकान यहां से हटवाई है कौन सी दुकान हटवानी है पंडिजी दारू की दुकान पर क्या लिखा होता है मध्यपान स्वास्ति के लिए हानी कारक है कोई देखकर छोड़ता है किया थियेटर में फिल्म से पहले मुकेश की स्टोरी दिखाते है उसे देखकर स्टिगरेट छोड़ देते हो क्या लास्ट यरेंड हमारे लोगों ने 380 करोड लीटर बीर पीली, वो भी फेस्टिवल के नाम पे, तब आप किदर थे, आज इंडिया में हमारा स्टेट लिकर कंजम्शन में टॉप पोजिशन पर है और उसमें हमारा हीरो थोड़ा कॉंट्रिबूट कर रहा है तो करने दो, होसे टींडर नहीं लेते लाइसन्स भी लेते दामो दर भायों टेंशन नहीं लाइसन की भी जरूरत नहीं क्या बड़ी बात है एक कि तो एक कॉलिटी है तुम्हें लेकिन बारा लिकर शॉप कुछ ज्यादा नहीं हो गया वोटा उडे क्या वोटो पे अट्रे से फट से बता सकता हूं प्रभाद तुम फट से लिख लो हमारे लोग उन दुकानों की तरफ गए तो खाल उधेड लूँगा सब की लिख रहे तुम बोलो ना नमबर वन गांधी नगर बालाजी किराना स्टोर वाइन शॉप है गांधी नगर की बालाजी किराना स्टोर इल्लीगल वाइन शॉप है ओके सर नमबर टू नेहरु जंक्शन में कलपना कटपीस की दुकान नेहरु नगर जंक्शन की कलपना कटपीस भी ए मैं सबसे पतला ही रोबा रूँगा मेरी कमरा 20 इंच की है तो बेल्ट क्यों लगाते है श्टाइल के लिए वाव क्या स्टाइल है ये तीन लाग रुपाई की है ये बेल्ट तीन लाग रुपाई की है प्रभा काउंटिंग पूरी हो गई ना नहीं अभी तक कहा हुई है तो पुलिस ने मारे वाइन शॉप का बंद करके मझे पकड़ लिया है अच्छा डर ने की सुरूत नहीं है रुक कुछ करता हूँ अरे शंकू अपनी वाइन शॉप को पुलिस ने बंद कर वा दिया उसको जल दिरी ओपन कर कॉल कर अरे सीग्रेट फिल्म के हीरो जब मैंने य पारी इनफर्मिशन निकल वाने के लिए तेरे को हीरो बनाया जाबने तू इस शकल के साथ हीरो बनेगा ये तुने सोच भी कैसे लिया ओहो हुम् पहुंचान गाट पहुंचाने का बंद बसकार हो सी ग्रेट हीरो ए ग्रेट हीरो को मारेगा तू वाच पकड़ यार यह उन टागर है यह जागा पुझे मेरे तारू की कसम छोड़ना नहीं उसको ठीक है भाई जब मैं हीरो बनुगा ना तू फिलन यही होगा चल जा रहे अरे बापर यह तो स्पेशल आइटम है सीनू इसको उसको क्यों तू ही आना अरे मेरे पासे को और है तू कड़ा कड़ा देख के रहे हीरो होकर बिना एक्शन किया ही बैड़किया रोमेंटिक हीरो इसलिए नो एक्शन बाबा है एक्टर बनने के लायक ही नहीं है कईयोंने का आए क्यों बे लिकर किंग अब कैसा लग रहा है बहुत दर्द हो रहा है डॉक्टर के बच जाना चाहता हूँ आज से इल्लीगल काम करेगा क्या लीगल इल्लीगल के आपने किसी काम कर नहीं दर्द हो रहा है फिर भी डायलोग बन नहीं हुए इसके फिल्मी है एक भी दुकान फिर से खुली तो तुझे और दामोदर भाई को पिक्निक पर लेकर जाओंगा मैं पिक्निक? पिक्निक मतलब पॉरेंट टूर के लिए नहीं, पॉरेस्ट टूर, इनकाम कर यह कै सर, इन्हें ऐसे छोड़ दिये? मेरा टागेट यह मेडक नहीं बलकी मगर मच है यह हमारा टूर कॉडिनेटर है, आपको जो भी चाहिए यह अरेंज कर देगा सुनो, यह हमारा प्रोजेक्ट क्लियर करने वाले ओफिसर्स हैं, यह जो भी मांगे, इन्हें मिल जाना चाहिए, ओके? ओके सर हलो दूरगा भाव, वनाया आया हुआ सी हाई, उसने हमारे लिकर्शॉप बंकर वा दिये लिकर्शॉप कैसे बंकर वा दिये? सच में भाव, मुझे और मेरे लड़कों को अंदर डालकर बहुत दोया उसने जब अभी पर यहपी मूड में है, इस बात से उन्हें टेंशन हो जाएगी, तुम जाके फिरंगी जमेलो फिरंगी? ओए गोविन जी, सारा सामान लेकर भर दिया है ना? यहां भर दिया साम ए रामबाबू, सबजी और अनाज रख दिया है ना? दिखता नहीं है क्या चिड़ क्यों रहा है, कुछ भी कम हुआ तो घर पर मार मैं खाऊंगा सबजी, ओके, फिशों ना सर, कुछ लोगों की डिक्शनरी में शरम नाम का वर्ड ही नहीं होता आज तक इसने जितना भी मुफ्त में खाया उसका बिल इसके घर पे भेजूँगा विट इंट्रेस्ट, इसे बता दो प्रभाः पूर्ती जी साब में जो का आप क्या देख रहे हैं सर, वो लड़की कौन सी लड़की, वो जो मिठाई बांट रही है वो वो लड़की, कैसी है, वो अच्छी है सर, बेटा ठीक से देख, बहुत अच्छी है इतनी भी special नहीं है, अबे face के साथ character भी है, very rare quality यार दो सेकंड में character जन लिया, कर्मी में मिठाई, बाटरी है character समझने के लिए इतना काफी नहीं है तो फिर क्या क्या जाए सर? कुछ नहीं यार, सारी जिंदगी चोल गुंडों के साथ निकल गई, अपनी भी age हो गई है, किसी को तो देखना होगा न मतलब आप और वो लड़की और नहीं तो क्या यार, अभी जाके सेटिंग कर दूँ पुद की तो करनी पाया अज तक और उसे इंट्रेस्ट ना हुआ तो आप में क्या कमी है सर, लड़की में रंग के साथ करेक्टर है तो आप में ग्लैमार और गट्स है सर बात तो साव प्रतिश है तो फिर जा ना बाकी के भी आगया सरोजा, सरोजा सुनो सरोजा प्लीज हाट प्रॉब्लम, यह हाट तुम्हें दिये छह मेने से जाधा हो गया लॉब का पेशेंट बन गया हूँ इसली डिप्रेशन में आएके 400 सेट अटेंप्ट कर चुका हूँ प्रॉफिशन से डॉक्टर हो लोकेशन होस्पिटल है इसली हर बार बचा लिया गया तुम क्या मेरे मरने के बाद हाँ बोलूगी जब डॉक्टर नहीं पटा पा रहा तो मैं क्या पटा हूँगा उस लड़की ने क्या कहा सुना ना प्रभा पुलिस के नाम पे वाक किया कुछ नहीं बस अगर पसंद की लड़की ना मिले तो जिंदगी नर्क बन जाती है ऐसा ही मेरे एक फ्रेंड ने लब में फेल होकर सीलिंग फैन से लटक कर खुदकुशी कर ली फ्रेंड इनका है तो अकल भी इनके जितनी होगी मुझे इन बातों से फरक नहीं पड़ता कह दो प्रभा इनकाउंटर जैसा आसान नहीं है लड़कियों को पटाना इनको बता दो प्रभा वो लड़की खुद आकर मुझे आई लव यू कहेगी कह दो प्रभा इंपॉसिबल है बता दो प्रभा बोनस के तौर पर उसकी फैमिली उसकी शादी मुझे करवाई कि प्रभा टेंशन में आकर बिचारे कुछ भी बोलते जा रहे हैं ऐसा हुआ तो गंजा हो जाओंगा और गड़े पर बैठकर सवारी करूंगा बता दो प्रभा आप चलिए सर तुमने मुझे रोक क्यों दिया रोकना पड़ा सर उस बुढ़े ने चैलेंज किया चलो ठीक है लेकिन पुलिस के नाम से चड़ने वाली उस लड़की को कैसे बटाओगे बटाना है तो प्लान बनाना होगा प्लान बनाने के लिए लड़की की डीटेल्स न आइट तक सारा डेटा इनके पास मिलेगा है एट एवरिवन मुझे लोगों में नहीं उनके पैसों में इंट्रेस्ट हर बात पर मैं केस ठोक देता हूँ एक बार गांधी नगर में चिकन शॉप से स्मेल आ रही थी उसे स्मेल से मेरा खून जल गया ऐसा केस करके मैंने पच्चीस सदार पिश्टी बचपन में फेल हो गया था माबाप ने मुझे मारा था इस बात पर केस करके उनसे भी मैंने पैसे वसूल लिए पाजु वाले घ इस लड़की का बायो डिटा बताओ पेशन्स बहुत कम हैं आप में काम ज्यादा है हो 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 मैडम का नाम सरोजा है सरोजा सुइट्स के मालिक और केशव शर्मा के क्लौटी बीटी जॉइन फैमिली में रहती है दो चाचा राजा शर्मा और दिराज शर्मा काफी साल पहले सरोजा के पैदा होते ही लड़की के नाम का एक स्टोर खोल दिया सेंटिमेंट काम कर गया और बिजनेस सीमेंट की तरह स्टॉंग हो गया सिटी में चार ब्रांच है और बाहर तीन-चार जमीन अब काफी अच्छी पोजीशन में हो इनके बनाए स्वीट्स की तरह इनकी ब आरी दवाईयां ट्राई कर ली पर मैं बाप नहीं बन सका तो तुम टेंशन क्यू लेते हो सरोजा स्वीट्स का हलवा है ना एक्सपर्ट के एक्सपरियंस को अपनाईये संतान प्राप्ती की एक नहां तक दवाई सरोजा मिठाई एक समय में कोईले जैसा था मेरे मोगरे के फूलों का बिजनेस भी ठीक से नहीं चल रहा था पाव किलो मोगरा देना हां देता हूँ लड़कियां तो लड़कियां आ से खाकर मैं ऐसा हो और आज तो मैं शहर का बहुत बड़ा राइस हूँ सबस्केन स्पेश्टिस का एक ही सजेशन है गोरापन चाहिए इमिजिटली तो खाओ सरोजा स्वीट्स की पेस्ट्री खाओ सरोजा स्वीट्स की जलेबी और जम के मारो बाउंडरी फैमिली फेक है पर लड़की तो अच्छी है ना क्यों प्रभा येस सर नो सर नो क्यों कह रहे हो बेचारी धूप में बच्चों को स्वीट्स बाट रहे थी या हुआ होगा मैं यहीं से बता सकता हूँ हाँ बोलो बोलो तो फिर प्रभा हमने जो देखा था वो तुम्हारी आँखों का धोका था कॉमलनी कुवारी लड़की हस्मेंड या हनीमून के बारे में सोच दिये सब ने देखती है इमाराइट लेकिन इस डेंजरस गर्ल की ड्रीम्स है कैलिफोर्निया में काजू कतली की दुकान खोलना शिकागो में शीर कोर्मा बेचना, बेसिकली अमेरिका में अपना बिजनेस एक्सपैंड करना, चार बार टेंथ में फेल होने के बाद वो समझ गई कि कोशिश करना बेकार है, तो अब वो किसी NRI लड़के को ढून कर शादी करने की सोच रही है, और उसे कोई भी चलेगा, सोचा था, फाइनली मैं सेटल हो जाऊँगा, पर ये लड़की तो मुझे बेच खाएगा, ये क्या बेटी, बड़े चोटे का कुछ तो लिहास करो, देख रहे हूं, दिन बदिन तुम बस्तमीज होती जा रही हो, वैसे तुम शादी शिदा लड़के से शादी क्यों कर र जानी ले लेंगे, महा कसम, ये तो कुछ नहीं है जी, शादी में 250 आइटम प्लान की है, शादी में आने वालों को शुगर की बीमारी तो प्लान की है, बेटे को फोटोग्राफी पसंद है क्या, फेस्बुक एडिक्ट है जी, पूरा दिन स्टेटिस अपडेट करता रहता इसकी फर्स वाइब तो बहुत वाइल थी, आपकी बेटी तो माइल लगती है, मा कसम, माइल नहीं जी, गोल्ड है, तो फिर नेक काम में देर क्यों करें, आप ही सब कर लेंगे तो हम किसी लिए बैठे है, मूर्त में अभी पास सेकेंड बाकी है, काउंट डाउन 5, 4, 3, 2, 1, go! यह क्या पुलिस आगी? आप एक शरीफ आदमी के घर में कैसे घुसा है, शुब कारी के बीच में अरेस्ट करने की बात, हमारी बेटी ने ऐसी क्या गलती कर दी? लोगों को अपनी फेक आड से बेवकूफ बना कर स्वीट्स बेचते हैं, वो तो धन्दा है, गुनाह कैसे हो गया? गुनाह कैसे हो गया? बच्चे पैदा होने का और आपकी मिठाई का क्या रिलेशन है? क्रिकेट प्लेवर के सिक्स का और आपके स्वीट का क्या लिए? उपर से सेल्ब्रिटीज को सेल्स बॉइ की तरह यूज करते हो? इतने पैसे लिए हमारे कैप्टन ने सरोजा स्वीट्स की आड करने के लिए? यह तो गलत बात वही ने सर, सैलून में फिल्म स्टार्स की फोटो लगी होती है, तो क्या वहां कर बाल कट बते हैं? यह तो पबिसिटी स्टन्ट है तुम्हारे इस फ्रॉड स्टन्ट की वज़े से लोगों की जाने जा रही हैं, इसलिए इस लॉयर ने तुम्हारे एमडी पर मर्डर केस डाला है मर्डर केस? मर्डर केस? यह, इस क्रिमिनल से शादी करोगे तो तुम्हें भी जेल के अंदर डलवा दूगा, सलाखों के पीछे ही फैमिली शुरू करना मा कसम, हम इन्वाल्व नहीं हैं, मैच कैसे लोगे, इनसे रिष्टा जोड़ेंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं ओए, तू क्या कर रहा है बे? सर, सिच्वेशन को मैं फेस्बुक पर अपडेट कर रहा हूं, सर अपडेट कर दिया? तू हनीमून भी फेस्बुक पर ही मना ना? वहां भी होता है तुम्हारे अरे सोने की न्यूज इसने नेट पे डाल दी अब आराइक आ एंजओ के रिष्ट भी नहीं आएंगे तुम्हारे लिए तुम्हेरी तो शादी करने आया किस चेटफ अपडेट करने एंपेस्बुक पर टालेगा पेस्बुक पर टालेगा पीछे ले, ये यह ही डाल पेस्बुक Wr पेश ही ते भी तालेगा तू कॉन होते हैं केरे बाला अड़ियो पंदी जी है इस सबेस्थ के पीछे विलोन तो तू ही है नऄ इस करेगा अ locked-न ऐस दूले कोमा ऊसके माभद को मारा और तो और उस पंदित को भी मारा अब इस बैचारी लॉयर को मार रही हो, अब कहा मुझे भी मारोगी, मारोगी क्या? मारो, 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 मारो ना! यू वेश जाने का इसका बच्पन का सपना था? तो उसके लिए लोगों की जान लोगे, अब तो केस और भी स्ट्राउंग हो गया? अगर इसे अरेश्ट करोगे, तो लोग हमारे बारे में क्या सोचेगी? लोग सोचने तो सोचने तो उन्हें, उसमें मैं क्या गर सकता हूँ? ऐसा मत करो, प्लीज इसे छोड़ दो, अरे बेटा कुस तो फिवर करो, तुम्हारा दामाद हूँ क्या? ऐसा नहीं है बेटा, तुम तो किसी फिल्म के हीरो दिखते हो, अरे इनका दिल भी किसी हीरो से कम थोड़ी होगा, फ्रॉट करने वाले प्रोडूसर को भी कभी-कभी हीरो छोड़ देता है, सियाई सावी छोटे से केज में हमारे एमडी को नहीं छोड़ेंगी क्या, ए वाले जाड़ियों के पीछे का कहीं भी जाए, जिनकी नहीं है विचारे कहीं नहीं जा सकते है प्रभाभ, इनसे कहो, हसना बन करे और वहां देखे है प्रभाभ, यह यहां क्यों आई है आपने मुझे यहां क्यों पुलाया यह लवस पॉइंट है इसलिए कुछ लोग अपनी लिमिट्स क्रोस कर देते हैं तो हुने रोकने की ड्यूटी मिलिये मुझे सोचा तुम्हें यहीं बुलालू तुम्हारा टाइम भी बच जाएगा थैंक्स सर बह तुम्हें कल था उस फेस्बुक अपडेट वाले से हां सच में एक नंबर का गधा था बुद्धु कहीं का बे अकल इंसान नालायक कहीं का आप क्यो बुरा मान रहे हो फेस्बुक पे मेरी फोटो डाली थी डाटोंगी नहीं क्या उसे मत डाटों फ्यूचर की सोचो किसे अच्छे मैरेज ब्यूरो में अपनी डीटेल्स देदो मुझे एक हफते में दस रिष्टे आ गया लेकिन लड़कियां स्याथ एजुकेटर्थी तो मना कर दिया एजुकेशन कम हो तो प्राबलम होती है ज्यादा तो क्या प्राबलम है प्राबलम है ना कोई डिगरी वाली को यहां कंट्रोल करने है या खुद आउट अफ कंट्रोल होती है सरोजा जी आपकी नजर में कोई टेंथ फेल लड़की हो तो बताईएगा वैसे बाहर के लिगों को पुलीस वाले और पोस्टमन में डिफरेंस नहीं बता बर आप सुनकर हैरान हो जाएंगी कि मैं कितना स सब कुछ नहीं होता डिपार्टमेंट बता बावर एक अट रासकल सर ऐसे क्यों चिला रहे हैं लड़की ने दहेज ओफर किया होगा इसना गुस्सा आ गया होगा अरे यह कोई चुड़ने वाली बात होती है जब को नई फिल्म रिलीज होती है सब को लाइन में लगके टि अठाई बेचना अलावड अपर फूंक पारना अलावड नहीं है ठीक है जी यह वाली आंख इतनी दोर से फूंक होगी तो पूरी आंख भाहर आ जाएगी प्यार से करो स्मूधली ओके गुड बहुत अच्छा है यह दोनों क्या कर रहे हैं दिखने से क्या लगता है चुम आओगी ना आना पड़ीगा ना बाई बाई मेरी प्रोग्रस देखकर इतना डीप शॉक ना लगे कि शर्थ ही बूल जाए जरा देख लो प्रभा याद है मुझे खाली लड़की को पटाना आजकल काफी नहीं होता फैमिली को भी पटाना पड़ता है कह दो प्रभा उन्ह दामोदर के बेटिंग बिजनेस का मालिक बनकर उसी बैट बॉल के खेल से लाखों रुपिया कमा रहा है पर बेचारा थुड़ा इमोशनल है कोई भी इसे कोई दुख भरी कहानी सुना दे और बस वहीं ये फिसल जाता है करता हूं दिपार्टमेंट को चीर कर दूंगा तेरे लीकर बिजनेस को कैट्टर करके तुझे अपना नोकर बनाऊंगा यह तो गलत है ना आज तक मैंने कौन सा सही काम किया है तक्षिनामूर्थी कल तक तू हमारे फेटके हुए टुकड़ों पर पलता था और आज तेरी इतनी हिम्मत के हमारा बिजनेस बंद करेंगा आज में तेरा खून पी जाओंगा रहे तक्षिनामूर्थी पांडू यह है ना यासी आई अच्छा यह है वही इमली जैसा कलर बिल्कुल कद्दू जैसा फिगर चाइनीज नूडल जैसे बाल टमाटर जैसी लाल अंके करेल की सुनो हिस्ट्री बचपन से ही हम दोनों पुलीस वाले बनना चाहते थे पांचवी क्लास से ही क्राइम सॉल्व करना शुरू कर दिया टॉप नंबर से पास होकर हम दोनों कॉप बन गए वो अंडर कवर और न मामूली इंस्पेक्टर एक दिन मूँ कवर करके माफिया गै की कोशिश की बॉडी बॉइल हुई सोल कूल नहीं लेकिन आज वो गिल्ट अटाने के लिए मैं तुम्हारे लिए कुछ करना चाहता हूं तुमने जितने भी वाइन शॉप क्लोज किये हैं इमीडियेटली ओपन करो इतनी छोटी सी बात कितना बड़ा दिल हापका है चलो में कम है लेकिन स्कीम ज्यादा है पंजाब की टीम जीतेगी तो प्रितिज इंटाहग करेगी या नहीं करेगी सिक्स मारकर कोली चीयर लीडर्स को देखे गया नहीं देखेगा ओडियंस में बैठा आमबानी का बेटा चिप्स खाएगा या कोल ड्रिंग पिएगा जब इत नहीं मानता पांडू बिस लोगों की टीम है क्या रहा हो नहीं मानता सब को इधर बुला लेंगे तो मानोंगे बुलाओना देखते हैं रुको बुलाता हूँ बुकी गाइज आल बड़ी कम टू पुलिस टेशन घूप मैसेज भेजा है दस मिनट में सारे यहां पहुच जाएंगे यहें मेरी टीम ट्वेंटी ए भाई को नमस्ते करो नमस्ते सर ओए इनकी टीम के साथ ट्वेंटी ट्वेंटी माच शुरू कर दो माच कैसा हाँ बोल अब वहां क्या हो गया भाई हमारा बेटिंग बीजनेस तो खात्म हो गया और मेरे लड़कों को लॉक अप में डाल कर उसने बहुत होया सोच रहा हूं यह सब छोड़कर मैं किसी आश्रम में चला जाओ चाना मत बन और सीथा संपंगे के पास जा संपंगे देने कर रहा हो ना से क्यों ऐसे छोड़ दूं क्या देखा ना हमारे बॉस के लिए दुलन की तरह सच कर आई है चुकर ना मुझसे आपने कहा था इसलिए मैंने रात भर पुलिस वालों की फिल्म में देखी पुलिस की पावर को समझा मैंने तो आपके तुम पुलिस बनोगी 10th फिल not allowed तो फिर पुलिस वाले से शादी तो कर सकती हूँ ना उसके लिए कोई कॉलिफिकेशन नहीं चाहिए आग यहां से आई थिंक आप अपने सर्कल में किसी इंस्पेक्टर का रिष्टा ढून सकते हैं ना सुरह ना इंडारिक्ट प्रोपोसर सुने देना आप करा दोगे तो दोनों तरफ के ब्रोकर का कमिशन भी बचेगा समझ रहे है ना आप मेरी बात चलती हूँ हाँ बाई आपका सवाल ओन दे स्क्रीन इन संख्याओं को आरोहि क्रम में दर्शाइए यह है संपंगी तामोदर के डुपलिकेट धंदे का मालिक और सबसे अनपड यह मन बुद्धी इंसान आज़िए प्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रो स्कूल तो पास नहीं कर पाया लेकिन फिर भी खुद को किसी साइंटिस्ट से कम नहीं समझता इसे लगता है कि इससे जदा बुद्धिमान आदमी नहीं कोई है और ना कोई हो सकता है बचपन से ही इसे रियालिटी गेम शोस का बहुत शौक है और चाहता है कि एक दिन किसी रियालिटी शो को जीत कर ये करोणों कमा ले और दुबई में सेटल हो जाए आज तक तो ये हो नहीं बाया तो दिन रात रियालिटी शोस देखकर ही अपना मन बहला लेता है अब बोलो क्या है बिजनिस में अपने को बहुत प्रॉबलम हो रही है सब सॉल्व कर दूँगा थैंक्स सेर अरे थैंक्स काई को प्रॉबलम सॉल्व करके तुम्हारा बिजनिस में ही तो टेक और करने वाला हूँ वहाँ देखो कि तो डबल शॉक खाऊँगे तुम दोनों ने जब मुझे इनकी कंप्लेंट की तो मैं गुस्ते से पुलिस स्टेशन चला गया पर मुझे देखते ही ये समझ गया कि मैं आम इंसा नहीं भगवान का फरिष्टा हूँ ये बंदर जैसी शकल और ये लंगूर जैसी नाख, चमगादर जैसी आखे, करगोश जैसे तांत, शकल सही बुद्धिमान लगते हो सच बोल रहे हो क्या? मुंबई मेरा एक दोस्त है, उसकी मदद करो के? ठीक है, मैं चलूँगा पर पहले बिजनस स्टार्ट करवाओ, तो फिर आप शाम को डिनर पर पुलाओ, बस आप मेरे दोस्त का तैन परसें मत बूलना है, तुम्हें द्रेक भागु मुझे लाएं, और इस बेचारे को डिनर मिले जाँ, चियर्स क्या रहे छोटे, सब दारू पिरे और तुम कोल रिंग पिरा इसे अचा दूदी मंगवा लेता, तुम्हें कोल रिंग बहुत पसंद है, और वैसे भी मुझे कुछ और पीने की आदत नहीं है, मैं तो पार्टीज में बातचीत करने जाता हूँ अरे, यह हमारी दारू तो जाले माल, और सिर्फ इतना यहीं छोटे, पिली दाल में कंकरपत्तर, नमक में डालते हैं चूना, काली मिर्ची में पप्पीते के बीज, मिर्च पावदर में लाल पावडर, मिल्क पावडर में मैयार का आठा, और ऐस्क्री में चावल का आठा, घी में ठालडा, मखषन म में आठा इंसम में मिलावट कर देता हूं मैं लोगों की हेल्थ खराब होगी ना अरे तो बढ़िया है ना हमारे हॉस्पिटल में तो आएंगे उदर की मेडिसिन में वी केमिकेस मिला देते हैं उदर को शौक लग गया और कुछ बता होगे तो बेचरा भी होश हो जाएगा पेट्रोल में मिट्टी के तेल, डीजल में कच्छा तेल और ग्रीस में डामर मिलाता हूं वेहिकल्स खराब होती होंगी यह भी तो बढ़िया है ना हमारे के राज में तो आएंगे वो पुराने पार्ट्स को साफ करके उन्हें ने आपना के वापस बेज देंगे और क्या पावर्ज अच्छी है मेरी है आपकी मेमरी टेस्स करने के लिए क्यों ना हमें डेमो क्विश्चों यहीं खेल ले हाँ मैं तो बनाई गेम शोउस के लिए हूँ है तो फिर चलो ना खेलते हैं गेम्स खेलें क्या हाँ खेलते हैं सबसे इंटेलिजेंट गुंड़ा पॉइंट्स कमाओ और जीतो आर पार्टिसेपेंट्स लाइन सीनू फिरोशियस फिरंगी सूपर संपंगी और चज्च ग्लामरस मिसिस प्रभाकर इसमें इंटरनाशनल नाशनल लोकल तीन राउंड होंगे एडिशनली एक एंकर राउंड भी होगा सवाल पूछने पर जो पहले बजर दबाएगा उसे ही अंसर करने का चांस मिलेगा और साथ ही और साथ ही करेक्ट अंसर इस प्लस 10 रॉंग अंसर इस माइनस 10 इसलिए बजर दबाने से पहले स्वार अची तरह सोच लेना सब समझ सब से स्यादा पॉइंट वाला कहलाएगा मोस्ट इंटलिजेंट तो देखें आप मेंसे कौन हो पुद्धिमान आ यू रेड़ी रेड़ी इंटनाशनल राउंड फर्स क्वेस्टिन जिमभवे का ब्रेजिएंट कॉन है रोबर्ट गैब्रियल मुकावे राइट एंसर ने Swift कुप करुछछगें Swift, Centro, I-10, I-20, 4-20, Benz, MS-DAR, सब कार कर नाम ओल डाल मैंजी, ये रॉंग आंसर है, इसके मार्स मार्स कर दो Sampanghi ji, you're not the person to decide what is right, what is wrong, decide judge sahiba करेंगी, आप बताये Swift is the right answer Raider, कैसे right हो तोजया, ये राइट कैसे होला इसकता है, इसके हो चार कार कार कारां ये राइट कैसे सकता है, ये कासे right हो इसकता है Sampanghi ji, go stand there, go stand there, hut audience कै सोचेगी है, game show ये fish market? World's fastest bird है Swift, और उसी का नाम कार को दिया, it's a fact, we have to accept it नेक्स्स वेस्टिन, पैदा होता ही इनसानी शरीर में 300 हड्या होती हैं, बड़े होने पर कितनी हो जाती हैं? चोटे हैं तो 300 में मतलब जादा है? 400 हड्या है, रहाँ एंसर, कैंसल, 300 ही रहेंगी, तब फिर राइप आंसर क्या है? 206. 206 is the right answer. International round complete. Let's see what your score is. Prabha madam. Your name is Roshan Karreha. Then the color is 40. The lion is 0. Ujja Senu. Wrong answer or bad behavior is minus 20. Now, national round first question. National bird. Peacock. National animal. Tiger. National fruit. Mango. National game. How many of you are in the Bhagavad Gita? 18 years. Tell us about 4 stars of 10 stars. I don't know. China Kamal Haasan, Indian Kamal Haasan, American Kamal Haasan, Dadi Kamal Haasan. They don't ask Kamal Haasan's avatar. Vishnu's avatar. Matsya avatar, Kurma avatar, Rama avatar, Krishna avatar. Right answer, Senu. You have a bright future. Thank you, sir. National round complete. Score, please. Lion Senu, 70. Thank you, sir. Ferocious Firangi, 40. Super Sambangi, minus 30. Elimination ke bilkul pass hai. Yeh sab bekar hai. Pakwas hai, behoodha hai. Ben hi vata. Anchor sahab, mujhe haa bhoot saare shak hai. Ben ki baare maa chitra jalta ho. Yeh firangi lallu. Railway station per jamun bhechta tha. Or yeh sinu dhekkan. Bustan per chai bhechta tha. In loko knowledge kehaan sa hai ghi. Bakkat sahab saiba ne, Yeh haa paper leak kiya hai. Yeh bhaai, yeh kya bakwas kar raha hai ho. May kohon sa business karta ho? Kohon sa? Waiting ka. Toh kya huwa? 24 ghanate loogon se baathe karte rheta ho. Santhar mein kab kaha kya ho raha hai? Check karte rheta ho. Vohi se mehne sab sikha. May bachpan se surdo ko khilta hai ho. Bahu saare prize me le. Topper tha aapne class mein. Tumne to school ka gate dhe. Akha bhi nahi ho ga. School ka gate kaise dekhe ga? Bachpan se jhol jhal ke kaam mein lag gaya. Isi liye aaj yeh haalat ho gai. Sampangiji ji, don't worry. Aap jaysse special contestants ke liye hi to anchor choice round rakhai. Anchor choice first question. Ram ji ki patni? Sita. Lakshman ji ki bhavi? Sita. Lavkush ki maa? Sita. Yeh toh bahuat kalat bat hai. Ekhi sawaal ko ghumapira kar puch raha ho. Phirangiji ji shut up. Anchor choice mein questions eisai hi hoote hai. Sampangiji ji, Is agle question ka answer shayad meri body language mein chupai hai. Is liye sots samajhkar jawab dena. Pandao in a tlb 20 to hoonge kamsi kama? Come on, Sampangiji ji. Panchpandao mtlb kitnay loog ho hai? Yeh toh iha zhor laa ke puch raha. Iska mtlb 100 to hoonge kamsi kamsi kama? I repeat the question. Panchpandao mtlb kitnay loog ho hai? Yek ya mazak hai. Hemse tuh aapnei jimbabwe ka president o orijen tina ka kapital puchha. Or isse panchpandao ka sawaal ho bhi isashara karke. Voh paanch loog tehe. Haa, paanch loog tehe. Thir bhi nahi bata ya. Phirangiji ji, is game ka aim sif jitna nahi. Aapke ander ke talent ko bhaar nikalna hai. Abaap jis position mein hain, ussi position mein Sampangiji ji ko lani ki mein kooshish kar raha ho. Zaraa is game ke concept ko aur meri kooshisho ko samjhau. Suna, sir, ikdem sahhi wat kar raha hai. Main aapse so ehmaduun, sir. You bai? Aha, ji, aha, ji. Main chaatau ki ee bhi aamare berabar ke points par aajay. Thanks, ya. No mention. Very good. That's the spirit. Thank you. Ab local round start karate. Local round first question. इस area ka post office ka haa hai? Ghandhi Nagar. Call nii kaafi nahi hai. Pura address batana baadeega. Next. Library ka haa hai? Tindra Nagar. Pura address. ठीक hai. Aapke liye sawaal aur bhi asan kar djeta ho. Lekin is baris me time limit ho ghi. 20 second mein aapko koi bhi panch address poore detail mein batane ho ghe. Watch say. Are you ready? I am ready. Your time starts now. Go. Go. Number one. 2-8-283. Oblick 4. Oblick B. Oblick 24. Kalimata Street. Tarnpatri. Number two. Door number 7-11-77. Oblick B. Oblick 44. Naran Das Chahal. Garodi. Number three. Door number 1-2-3-43. Rajajinagar railway station ke pass. Door number 4. Door number 120-4-20-3-4-20-3-24. Opposite Andra bank Hindupur. Number five. Door number 4-24. Beside humbopar. Gol nagar. Anger saab. Aapnee 20 second diyaethe. Aapnee 15 second diya. Aap toh main yunay shoka winner. Aapne jo address batai ho sa hi hoonge. Iske kya guarantee e? Guarantee kya e? Woh sa meray duplicate unit ke original address hai. Chao toho pata kar sakte ho. Zarururat nahi hai. It's time to declare the title winner. Most intelligent. It's none other than. Super Sampongi. Chao toho pata kar sakte ho. Aapnee 25 second diyaethe. I am um ah Maklo Torkai. It was awesome! It was weird. पार बार वार जोटोन पार जाया वोगा को पौड़ा। क्या बख रहे हो तुम बाद चाल्दी को तो मार ही डाला और बाकियों की सिंशन में ले जाके धुलाए की तुम लोग एक सिय को मैंने कर पाए हमारा बिजनस कमजोर हुआ हिए अगर भाईया को बता चला तो सोच क्या होगा अगली फ्लाइट के टिकट कराओ लेकिन वो टिकट कराओ टिकट कराओ टिकट कराओ हमारे परिवार के भाविष्य के लिए कमीटी ने एक फैसला किया है वो क्या है? ये केस बंद करवाने के लिए हम लोग तुमारे शादे सी आई से करवाने की सोच रहे है एक बात पताओ बेटी, तुमारे मन में कोई और तो नहीं है न? नहीं पापा, यही मुझे भी कहना था लेकिन समझ में नहीं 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 आ रहा था कैसे काऊँ? तो आप मोल दो सच काऊं तो उनसे तो मुझे पहली बार में ही प्यार हो गया था उन्हें फसाने के चक्कर में, मैं ही उनके प्यार में फस कई ये बात तुमने पहले क्यों नहीं बताई? मेरे स्वार्थ के बादल ने मेरे दिल पर घेरा डाल दिया था अब रियोलाइजेशन की बारिश बनकर बरस गया है ये टायलोग है, लेकिन उस C.I.E. को हमारी फैमिली का बैड इंप्रेशन पड़ा है उसे कैसे मनाएंगे? मैं बताती हूँ अंकल स्टार्ट करो बेटी सरोजा, शिकागो से बहुत ही अच्छा रिष्टा आया है लड़का बहुत पैसे वाला है कैलिफोनिया से भी रिष्टा आया हुआ है लड़का पूरा हिलो दिखता है करेडा से भी तुमारे लिए एक जबरदस्त रिष्टा आया है पापा, मुझे एनरे के रिष्टे नहीं चाहिए मैं शादी करूँगी तो सिर्फ किसी पुलिस वाले से बात खतम दक्षिना मूर्ती जी से पूछो इंकी बीपी की टाबलेटस इनके पास है ना प्रभा मेरी बीपी बढ़ाने वाली कोई ब्रेकिंग निउस है क्या पूछ लो प्रभा दक्षिना मूर्ती को अपना सर दक्षिन के और घुमाने को कहो प्रभा हाँ उत्तर दक्षिन नमस्त्रा सारा क्या बात है पूरी फैमली पुली स्टेशन तश्रीफ लाईए नहीं माना तो देहे जाफर करेंगे ठीक है लेकिन तस लाग सूपर मत जाना वो क्या है ने बेटा कि हीरो जैसे आप और हीरोईन जैसी हमारी सरोजा अब दोनों की शादी की उम्र हो गई है तो इंट्रेस्ट जगाओ अच्छा एक बात सोचो गानी नगर की दो मिठाई की दुकान और 10 लाख रुपय कैश और रॉयल एंफिट बुलेट मिल जाए तो जब वो मना कर रहे हैं तो क्यों उनके पीशे पड़ गयो हम कुछ भी करें तुम्हें उससे क्या जब दो बड़े बात करें तो छोटों को चुप रहना चाहिए मैं तो बस समझा रहा हूँ कि आपकी बेटी को कोई भी मिल जाएगा तुम्हारी राइक इसने पूची रिटार्मेंट की उमर हो गई लेकिन तुम सुदरने के नाम ही नहीं है तुम्हारे गर पर भी मिठाई भेज देंगे अच्छा बेटा हम सब की पूरी उमिद तुम पर ही टिकी भी है अगर तुम ना कोगे तो हमारे दिल तूट जाएंगे आप कन्विंस अच्छा कर रहे हैं लेकिन आपका कनिंग फेस देखकर मुझे ठोड़ा डाउट हो रहा है मेरा कनिंग फेस छोड़ो और इसका स्टनिंग फेस देखो उस फेस पर तो मुझे ज्यादा डाउट है अब हम आपको कैसे भरोसा दिलाएं पापा इनको कैसे हांडल करना मैं जानती हूँ आप बाहर जाए प्लीज लेकिन क्यूं बेटा मैं कह रही हूँ ना जाए बरोसा करोगे ना करेंगे जाए मुझ पर बरोसा नहीं है क्या क्या बात है देखो मेरी तरफ ऐसे खूर कर देखना बन करो बोलो ना क्या बोलना है कर दामोदर के सारे इल्लीगल बिजनस सिर्फ में बिजनस बचा है जो चीज ब्राइंडेड होती है उसमें कोई चिंता की बात नहीं होती तुम मेरे हुकुम के इक्के हो लेकिन मेन मैच तो अभी बाकी है उस दामोदर को पुलिस की असली ताकत क्या होती है ये बताना है आप बस मैच एंजॉय कीजिए सर मैं उन दोनों को घुटनों के बल लाकर खड़ा करोगा आज तक हर पुलिस आफिसर उससे डरते थे लेकिन आज उस एरिये में सब लोग तुम से डरते हैं अब यहाँ आ ही गए तो एक फिल्म देखकर ही चलते हैं न सर पहले दामोदर के फिल्म का दी एंड करो बाद में दूसरी फिल्म देखकर वो कौन थे साथ मेरे डारत है अद अपनी मनहुस सूरत तो मुझे कभी मत लिखा और अगर तुमने कोशिश भी की तो गोधी मेरा आखरी दिक होगा यह बाप बेटे का कोई मामुली प्यार नहीं है सर भक्ती है भक्त को भगवान कभी अपने से दूर नहीं रखते सर आप जरूर उनसे दुबारा मिलेंगे मैं मिलवाँगा करो मिलेंगे पाइ़ भाइ़ नहीं है अजल कर ःत्भाइ़ एए़ थी जावारीघ प्रड़रा नहीं है मत अभाइ़ था, मत अभाइ़, मत अभाइ़ मत अभाइ़, मत अभाइ़ कहां है तिरा नया C.I., कहां है, बोल, पुलिस वला है कि कोई फिल्म का हीरो है तू, हिम्मत है तो तेरी हीरो पंती मुझे दिखा, इसे कहीं ढख कर रग देना इस पर डस्ट नहीं पढ़नी चाहिए सर ने वाच उता रहा है समझो मैच शुरू होने वारा है शुरू हो गया है कैसे लोग भेजे हैं दामो दरने कितने डरे हुएं सब के सब अरे कोई तो आ जाओ यह सब देखोगे तो परेशान हो जाओगे आखे बन करो और बस कूच जाओ यार कि अहले उर्चर वो आगाओ वोज़ आगएर अरे को आगएब तो खाले नामो फे एंडर कोईों वाओई वाओव निएर चाहिएरो के वादय कोईज़ प्राड़ाब वादा नामो प्रूब शुरू दूरूर के भाद़ है तूसिता पॉस्परू प्रबाददिये शुर् मर भ er घर जड़ों अभ एडन आग आपन आपके आपप梅 direito एक यह लोर सा आप इंद आप यह लोर सादो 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 करते हम उनिर्टोर杉 झालो जिदेगऊ़ों नभी पॉड़ों एका कल एक रड़ादके कि उनि해ले हैं मैं तेरे दामुदर भाईया को बहुत जल्द लटकाने वाला जाकर उससे कहना प्यारे भाईया C.I. साब सीनू, फिरंगी, संपंगी के लिए नहीं आये हैं और ना ही मिरे लिए हमारा जो चिल्लर बिजनेस था उससे जैसे धीरे-धीरे उन्होंने सीज कर लिया ना वैसे ही आपका ड्रीम प्रोजेक्ट बंद करके आपका किस्सा खलास करने वाले हैं वो उन्हें कोई नहीं रोक सकता आप में हिम्मद है तो ट्राइ कर लो प्रोला बिजनेस था इसमें हमें कुद्टे की तरा तला डोला कर नहीं ता लेकिट चिया यसान मने से विकुद्टे की तरा ये पीटा का बलते हो यह किन वो अटतका है क्यो नहीं आइगे आइगे कर दो आपर झाल ऐसे हीरो जैसे शेड्स लगा कर क्या बेठा है, मेरा मेसेज दिया नहीं तेरे इस जोकर ने मेरे आदमियों को बेवकूफ बना कर उनके मामूली बिजनिस सीज करने जैसा आसान नहीं है मेरे ड्रीम प्रोजेक्ट को टच करना इस प्रोजेक्ट के लिए P.W.D. ने क्लियरंस दिया है, एनरजी कमिशन ने लाइसंस दिया है, फॉरेस्ट अथॉरिटीज ने परमिशन दिया है और हेल्ट डिपार्टमें ने अनोसी दे दिया है ऐसे प्रोजेक्ट को कैसे रोख पाएगा, वैसे मुझे कविताय बनाने का बहुत शौक है, एक सुनाता हूँ मुझे पत्थर से मत मारो, उन्हें बटोर कर घर बना लोगा, मुझे जलाने के लिए आग मत लगाना, उससे मैं घर के दीब जला लोगा मुझे यहां से हटाने के मत सोचना तो, वरना यहां से हटा कर तुम्हें ऊपर पहुंचा दूँगा और हाँ, याद रखना एक बार, मुझे मारने के लिए जहर मत देना, वरना पीकर नील कंठ बन जाओंगा सिम्बल फॉरन टूर्स पर विस्की पीने वाले अब जहर पिएंगे, विशाल महारा यह फॉरन टूर कॉर्डिनेटर नहीं, अंडर कवर कॉब है मेरे यहां लान्ड होने से पहले ही इसे वहां प्लांट कर दिया तुमने वो डेपार्टमेंट क्लियरंस कैसे ली, किस से मसाज करवाया, सब कुछ आन रेकॉर्ड है और इस प्रोजेक्ट में मैं स्टे लेकर आया हूँ तो गौडी के पुलिस वाजव, मेरे ड्रीम प्रोजेक्ट को टच करेगा तू, तेरी आउकाद ही क्या है इसके टुकडे-टुकडे करके, चील और कवों को खिलाद होगे न, अपडेटेड हुए यार, उसके लिए पहले टुकडे करने पड़ेंगे, पर वो तुमसे होगा नहीं, ट्राइकर अरे क्या बात है, कित्रे चालाक है अरे कित्रे चालाक हुए अरे कित्रे चालाक है अरे कित्रे चालाक हुए अरे कित्रे चालाक है अरे कित्रे चालाक है और अवार्ण apex मीङ कर यढ़ आव आव, कर दो कि भी सका हाे कच्चरा साफ करके पोर्ट लगा दो, चलो मिश्टर दामोदर, पेशर डिवीजर पोर्ट ने इस प्रोजेक्ट पर टैम्प्रे निश्टे लगाया है देखिये दामोदर जी, जैसे कहा था, ड्रीम प्रोजेक्ट बंद करवा दिया अब मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट है, आपको फांस ही देगा ऐसे घूर क्यों रहा है, खा जाएगा क्या फिद्योर परमेशन सार प्रोशीड तुझे क्या लगता है, स्तार यहां तेरी घटिया पट्री सुनने आये थे अब संधा हमारे डिपार्टमेंट की ताका तब एक एक से इस दस्ते बात करेगा तुझे इमोशन्स नहीं होता, फिलिंग्स नहीं होती, कंसिडरेशन नहीं होता, रेक्मेंडेशन नहीं होता, ओनली एलिमेनेशन जाननम दिखा के रख दूँगा तुम जैसों को, बावडी हो या गैंस्टर हो, टेरिस्ट हो या क्रिमिनल हो, तुब मेंसे कोई नहीं बच पाएगा, लिकाज ओन सी कॉंसेंट्रेट्स, काउंटडाउन पिगेंग्स तेरी पोयम तो इससे भी अच्छी थी, आज के लिए इतना ही काफी है, एंड में कुछ ज्यादा ही नहीं सुना दिये, यार शेकर अगर वो तेरी स्पीच सुनकर मर गया, तो फिर मैं किसे मारूंगा, इसका नाम हर्शद है सर, ये यूमन राइट्स ओफिसर के मर्डर का आइविटनेस, तो फिर ये बताओ, इतने दिनों से पुलिस को इस बात के कम्प्रेंट क्यों नहीं की तुमने, मैं डर गया था सर, लेकिन जब से C.I. साब को देखा है हिम्मत आ गया है सर, परोसा बढ़ गया है, इसलिए मैंने इनको सब कुछ बता दिया है, तामो दर न इसलिए आइज और में आइज़ को आइजी ऑफिस बाक्सकरण, सर, सर, तामो दिन दे आइविटनेस खूल कर दिया, आपको देख लीजे, क्या इस्पी साब बटैलियन क्यों लाए मिस्टर अदामोदर यू आर अंडर अरेस्ट चार्ज के है हरशद नाम के आई विटनिस के मुर्डर का इल्जाम है तुम पर हरशद डरने के कोई ज़रूरत नहीं है जो कुछ भी हुआ है एस्पी साब को क्लियरली बताओ सर, दामुजी से सियाई साब को शायद कुछ परस्नल दुश्मनी है इसलिए हुमन राइट्स ओफिसर का खुन दामु भाई ने किया ऐसा गभाही देने के लिए सियाई साब ने मुझे फोर्स किया था इतना ही नहीं सर दामुजी के डुप्लिकेट से मेरे फेक मर्डर का वीडियो भी इन्होंने बनवाया है उसके बाद सियाई साब के एक असरी में मुझे किसे ने मारने के कोशिश की तो मैं वहाँ से किसी तरह भाग निकला सर इतने दिन तूने मेरे लोगों के साथ खेला तेरी बारी है मुझे पता था कि तेरा आदमी मुझ पर नजर रख रहा है अब अपना इंफ्लेंस यूज़ करके तुम्हें आसानी से सस्पेंड करवा सकता हूँ अगर बचना चाहते हो तो मेरे पाउर प्रोजेक्ट्स पर लगे अलिगेशन्स क्लियर करते हैं मेरी वज़े से आपको सर जुकाना पड़ा सर दम उन्हें मेरे बीवी बच्चों को किड्नैप कर लिया था और उन्हें मारने की धमकी दी थी मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था मुझे माफ कर देना से वो मुझे से नहीं बच पाएगा मेरे भाई की मौत का कारण भी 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 आपके भाई को मारा आई जी सर ने मुझे वो फाइल दी तब पता चला इस केस में जिस कलेक्टर ने सुसाइट कमिट किया वो मेरा भाई था तब ही मैने दामो को खत्म करने का फैसला की लेकिन टार्गेट मिस हो गिया शंकर का टार्गेट कभी मिस नहीं किया मैं जानता हूँ तुमने कोई गलती नहीं की थी उस वक जो कुछ भी हुआ था वो सब तुभारे भाईया ने मुझे बताया तुम्हारे भाईया और भाईया की आत्मात्या की पीछे बहुत बड़ी साजिश मरने वाला हुमन राइट्स ओफिसर तुम्हारी भाईया का क्लास्मेट था लोगों को इस पावर प्लांट से हानी पहुँचेगी इस सिलसिले में आपका सपोर्ट चाहिए सर्ब आप रेखा के दोस्तें इसलिए नहीं बलके इंसानित के लिए अच्छा काम कर रहे हैं इसलिए आपको मेरा पूरा सपोर्ट रहेगा ये प्रोजेक्ट किसी भी हाल में पूरा नहीं होगा ट्रस्ट मी, इस प्रोजेक्ट में ऑफिसर का इंटरफेरेंस दामो को पसंद नहीं आया इसी लिए उसने हुमन राइट्स ऑफिसर को माल डाला उसके बाद तुम्हारे भाईया ने केस की सारी डीटेल्स एस पी अरजुन राव और मिनिस्टर नागराज को बताई उन लोगों ने तुम्हारे भाई का साथ देने का वादा किया कुल मिलाकर पंदरा सो लोग रहते हैं सर हमारे गाउ में बच्चों को पढ़ाई के लिए तीन किलोमेटर चलना पड़ता है अमने नजदिक स्कूल खुलने की कोशिश की तो दामोतर ने उस जगह पर कबजा कर लिया विद्या सब बच्चों का हक है मुझे कुछ और टाइम दिजिए आपके गाउं में जल्दी ही स्कूल खुलेगा बरोसा रखिये थैंक्यू सर इनकी ब्रिक फैक्टरी लीगल है फिर भी आप इनसे जबरदस्ती रिश्वत मांग रहे हैं ऐसी कम्प्लेन लिखवाई है नहीं सर ये तो स्कूल के काम से आए अरे जूटे सर आप चाहे तो फोल्डर कोल के दिख लिजिए पाट लाग लाने को कहा था अब सब कुछ क्लियर है सर दामू ने जान भुच कर मुझे इस केस में फसाया आपको इस केस में फसा कर उन्हें क्या फायदा होगा दामू इंलीगली एक पावर प्लांट कंस्रक्शन शुरू करने वाला है उसकी रिपोर्ट मैंने मिनिस्टर नागराज को दे दी थी एक दाम जूट इक कलेक्टर सरासर जूट बोल रहा है आज तक मैं इसने कभी मिला ही नहीं और ना है इसने कोई रिपोर्ट दी अपनी गल्दी पर परदा डालने के लिए हम जैसे बड़े बड़े लोगों का नाम उच्छाल रहा है ऐसे लोगों को माफ नहीं करना कलेक्टर साहब ये बरदाश्ट नहीं कर सक्या और हुमन राइट्स ओफिसर के दिन दाढ़े हत्या कर दी ये रही आई विटनेस की रिपोर्ट कलेक्टर साहब ने पावर प्लैंड के लिए मुझसे दस करोड के रिष्षत मांगी थी जब मैंने ना का तो मुझे कई तरह से ब्लैकमेल भी किया हम दिन रात मेहनत ऐसे करप आफिसर्स की जेप भड़ने के लिए नहीं करते हैं सर इन्हें कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चा उसके बाद जब भारत बेल पर घर वापस आया तो सारे के सारे न्यू चैनल्स वाले उसी की बदनामी कर रहे थे रिष्वत लेने के कारण पकड़े गए कलेक्टर भारत के केस में कुछ नई बाते सामने आई है हमें शक है कि हाले में जिस यूमन राइस ओफिसर का मर्डर हुआ था उस ओफिसर के कलेक्टर भारत की पत्नी रेखा के साथ नाचायस संबन थे इसलिए भारत ने उस ओफिसर का मर्डर कर दिया पुलीस अभी तक इस केस की छान बीन कर रही है यह सब क्या है भाईया सुनो बहन परिशान मत हो हम जानते हैं कि सज क्या है इनका तो काम ही है दूसरों पर कीचर उचालना आप से कुछ बात करनी है पापा मुझे पता है तुमने कोई गालती नहीं किये मैंने गल्दी किये पापा बच्पन में उस लडगे की मौत का करण शंकर नहीं था पापा मैं था आपकी इजद बचाने के लिए वो खुद जेल चला गिया तुम पापा से इस बारे मैं कुछ नहीं कोगी प्रॉमिस करो आपकी बात मानकर हम से दूर भी हो गया यह बात मुझे पहले बता देने चाहिए थी यह बात उसने मुझे उस दिन क्यूं बताई यह समझने में मैंने थोड़ी देर कर दी अंकल जी मैं बहन और जीजा जी को कुछ दिनों के लिए अपने घर ली जाना चाहता हूं उनको थोड़े चेंज की जरूत है ठीक है बेटा दादा जी दादा जी क्या बात है मेरे साथ आईए अहां बेटा लोगों की भलाई के लिए एक जंग लड़ा था उसे उन्होंने जलिल किया और फिर उसकी मौत की वज़े बन दे अब ही अगर उसे हाथ लगाया तो प्रोजेक्ट बन करना पड़ जाएगा केस ओपन उसी ने किया था और अब तक उसी के हाथों में है तो बन भी उसे ही करना पड़ेगा मुझे उसके साथ जो भी करना था मैं कर चुका हूँ अब बॉल उसके कोट में है मुझे अब टिए एलगा अब बॉल चुका हूँ तो बड़ कोट में हुआ कि ङसा लुका हूँ मुझे पता था तु आएगा सरेंडर करने और सॉरी बोलने चुपे, आर्गुमेंट मत कर, तेरी बकवास नहीं सुनिये तेरा लिकर बिजनेस बंद करवाया, बेटिंग बिजनेस बैंड करवा दिया डूपलिकेट धंदे पे ताला लगाया, ये सब किस लिए किया पावर में था, इसलिए किया, पावर है तो सब कुछ है ये मैं समझ गया बिना पावर के, हम हार जाते हैं, कमजोर हो जाते हैं इसलिए तुम्हें एक प्रपोजल दे रहा है मुझे मेरी पावर चाहिए, तुम्हें पावर प्रोजेक्ट चाहिए आपने दिये? जब कैप्टर नी बिका हुआ है तो प्लेयर्स क्या करेंगे? अब कैच की आए, ऐसे रहोगे तो पर्मोशन कंफर्पॉर्ब मंतरी जी प्रमोशन के लिए तो मैंने ये स्टेप लिया था लव यू शंकर अब तक इस प्रोजेक्ट के प्रोब्लेम सिफ तुम ही थे और अब इसके कंप्लीशन तक मुझे और कोई प्रोब्लेम नहीं चाहिए याद रखना कल मेरा बहुत दे है, यू भी मैं स्पेशल गेस अब ना कोई प्रोब्लेम क्रियेट करूँगा ना किसी को करने दूँगा बहुत बढ़िया गामोजी, बढ़ डे गिफ्ट के लिए आप पर लगे सारे केसिस हटा दिये एक दम जोट पावर प्रोजेक्ट के अपील की हेरिंग भी कल है ना पीले ना हेरिंग एक हफते में आपके हाथ में ओर्डर्स आ जाएंगे अथकड़ी आ जाएगी सारे गेस तो आ गए, केक काटिये ना किसका इंतिजार है मेरी सुशिला का अब ये कौन है मंत्री जी सुशिला, दामु गॉल्फ्रेंग, बहुते संसकारी हैं ही मैडम वाव, गॉर्जियस, मेस्मराइजिंग, स्पेल बाउंडिंग, यूर लुकिंग सो सेक्सी बेड़ मैंने ऐसा क्या कह दिया दामु, सेक्सी से वेरा मतलब सिर्फ कॉंप्लिमेंट देना रहता परीफी करनी है तो कोई डिसेंट शक बोलना, क्या समझाए तूने सुशिला हो सॉरी जानु, ये तो बेवकूफ है, चलो के काट करें अप्टी बार्डे तू यू दामु, ये पार्टी वार्टी बहुत हो गई, अब है मैं प्रोजेक्ट पर कॉंसेंट्रेट करना चाहिए, वैसे भी दिल्ली सुरी बहुत गुस्से में है, अरे वो पता नहीं कि दिल्ली से फोन है कुछ साल पहले देली मुनिस्पल स्कूल का बेल बॉय, वहां घंटी बजाने के साथ साथ करप्शन भी अच्छे से सीख गया, आज की डेट में वो इंडिया का टॉपमोस ब्रोकर है, देश के लगबग 10-15% इलीगल कामों को वही पाइनांस दिलवाता है, जिस भी 2% उसकी पॉकेट में, कोई भी टेड़े से टेड़ा काम क्यों न हो, ये ब्रोकर कैसे भी उसे सॉल्व करी देता है, ABCD नहीं जाने वाले को भी ग्रैजुएट बना देता है, पाकिस्तानी टेरिरिस्ट का पासपोर्ट तक भी बनवा सकता है, 2% फेको वो कोई भी काम करके दिखा देगा, पैसे दोगे तो वो गटर में भी आपके लिए स्विमिंग करेगा, ये तो आप से भी घटिया निकला, क्या इसकी शादी हुई है, वाइफ जेल नहीं सकी तो छोड़ कर भाग गई, ये नमूना कहां पाया जाएगा, पोनली पोन पर, परसनली मिलना बहु क्रिपल्ड क्रिमिनल, येस, ऐसा ही हुँ मै, इस दिली सुरी के बाद सिली संटीमेंट्स नहीं है, मुझे एमोशन ने कमिशन चाहिए, मेरा परसन्दज मेरे लिए सब कुछ है, तुम अगर ज्यादा दोगे, तो आल्रेडी तिवारी को सेट किया हुआ थीजी प्रजेक् क्या सर, फ्लाइट में इतना खर्चा करके दिली जाना सरूरी है क्या? हम अपना खर्चा देखते रहे तो सूरी साब का क्या होगा? अब ये सूरी कौन है? दामुदर के पावर प्रजेक्ट का बागबोन, लेकिन वो तो सूरी का इस्तिमाल कर रहा है, जस्ट 2% कमिशन दे देंगे तो हमें 2,00,000 नहीं देंगे क्या? वाई, ये गदा तो 2,00,000 लेकर मुझे 200 करोड दिलाएगा फ्लाइट का टाइम हो गया, कहा जा रहे हो? दिली, सुरुत नहीं है, तुम कौन होते हो कहने वाले? दिली सूरी, दिली सूरी, माइग दिली सूरी, आप है, सौरी सर देखो कल में तुमारे घर आ रहा हो, तुमारे सारे पार्टर्स के सब मीटिक अरेंज करो, बागे की बात वहीं आगर करूँगा, ठीक है सौरी साब, अरे तू मरे का दिराशन, ये कैसी रिंग्टोन है? मेरी बीमी जवाज है, उसका और मेरे तलाक के बाद वो मुझे दि ब्रोकर हो तो क्या ब्रोकर ही बना रहा होगा, ओनर नहीं बन सकता, ये सौरी साथा बोलेगा तो इधर इच काट डालेगा, तो फिर लोन कैंसल, ऐसे डर रहा होगे तो काम निकरूँगा, बजा रहा हो, अई, दुरगा रोग जा, सौरी साब आप बैठो, आपको पार्ट याई, ये सब 5% के लिए आप अपना पुराना रिलेशन खराब करेंगे, अरे, SP साब, आप समझाईए नहीं नहीं, तो सुनो, चुक, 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 प्लीज, शेयर हम आखर किसे दे रहे हैं, अपने सूरी भाई को, हम अगर उन्हें एक गिर्फ देंगे, तो वो 10 ऐसे प्रोजेक्स फिलाइन्स करेंगे, क्यों सुरी भीया, हाँ? इसको जो करना है करो, हम जा रहे हैं, सुनो तो, इक उच्छे में कहा जा रहे हैं, तो हमारे गेस्टा उस में रही है, किसी होटल से कम नहीं है, इस्टर का फ्रस्टेशन और भाई का इरिटेशन देखकर, पूरी सिक्योरिटी मैं तुम पे छोड़ता हूँ, okay, okay, happy, for the time being. अपनी ब्रेन की पाउर को यूज करके, और यही है आज हमारे शॉटकट की स्टोरी. हमेशा कमेशन के लिए ही काम करते थे ना, अब अचानक शेर क्यों माग रहे हो तो? एई, सिंदगी में हमें आगे नहीं बढ़ना है क्या, ब्रोकर हमेशा ब्रोकर ही रहेगा, और नहीं बनेगा क्या, ऐसा मेरा रिस्क, मेरा टेंशन मेरा, और मज़े तुम उठाओ, जब काम खत्म हो जाता है, तो कुछ पसंट देकर हमें साइट करके भूल जाते हो, आज के इसा नहीं होगा, ठीक है, इतना नाराज क्यों हो रहे हैं आप, आराम से बात करते हैं, लेकिन ये क्रिमिनल प्रोकर सिर्फ यही पर सैटिसपाइड नहीं हुआ, इसने तो पूरे प्रोजेक्ट पर ही आँख ही टिकाली, उसके लिए ये किसी भी हद तक गिरने को तयार हो अपना लेक्टिर का ही और जागे सना, तुम मेरे दोस्त हो कि उनकी तरह दुश्मन, मुझे तुमारा सजेशन नहीं चाहिए, सबूर्ट चाहिए, मेरी अंतरात्मा सपोर्ट नहीं करेगी न, वो मेरे घर आएगी, मेरे किचन में आएगी, मेरे बेडरूम में आएगी, मे जवाब दूँगा सर्टिली सूरी, एक स्टाथ दो लाग देगा तुम्हें, सच में, सच में, अब क्या चाहिए तुम्हारी अंतरात्मा, उसे तुम्हें समझा दूगा सर्, क्या करना है वो बताईए, सब डॉकिमेंट्स को साइन करने से पहले पढ़े, सूरी साब, जहा करेंगे, साइन कर दूगा, ठीक है, जहाजा टिक या वा कर दो, अरे तुम्हें का तेरा सच्टा, हलो बोलो, मैंने मना किया ना, अरे मेरी बात को सनो, इतना भला तिक हुए यार, समंधर में लहर उटना और पार्टनर्स की भी जखड़ा होना, कॉमन है, बैटकर बात सु बाते कर रहे हैं, पूछो तो चिड़ी जाते हैं, जाने बन बोलो, सिर्फ अपने काम पे धान दो, शेयर करने से प्रॉबलम कम होती है, सूरी भाई, तुम्हारे साथ कुछ भी शेयर नहीं कर रहा है, दामो, बातरूम का है, उस तरफ, इतना सब करने के बाद भी उस दाम कर तो, नाघराज, इसका मतलब वो नागराज ने किया था, सब जगह साइन कर दिया न, क्या कल राच से तुम्हें बिनिस्टर नागराज का ही फोन आ रहे हैं, कैसे बता चला तुम्हें? ये बात मुझसे क्यूं छुपाई, बोलो, बोलो, क्या बताओ, यही क्यों नागर सबसे दूस फरम हाउस में आ जाता हूँ सेक्यूटी को भी अपने साथ नहीं लाता हूँ तुम कहां चले आए इसमें मेरी कोई गलती नहीं है सर पुलिस टेशन में होरी प्रब्लम्स की जानकारी के लिए स्याई साब ने मुझे इधर भेजाए सर प्राब्लम का है बको देख लो अपनी आखो से सूरी जी आपको लिप्रीडिंग आती है न वो क्या बात कर रहा है ज़रा बताएंगे प्लीज यह देखिए दीवारों करंग उतर रहा है सर डाम उदर का असली रंग यह यह स पावर भी पूरे दिन नहीं रहता पावर प्रिजिक पर नहीं शुरू होना चाहिए था मुझे कहते हुए भी शर्म आ रही है ट्वालेट का डूर भी मजबूत नहीं है मुझे तो कहते हुए भी शर्म आती है कि कुछ गुनाओ की सबूत उसने इस तरह बिटा दी है और उपर से मच्छरों का भाड में जाए मच्छर उतो हर जगह होते हैं भाड में जाए यारी दोस्ति अब दाम उतर नहीं बच पाएगा ही का देख लेंगे तुम जाओ सर ते वहार का मौसम है तो अगर आप तो अगर आप तो आजाओ सोचा नहींता दक्षिना मूर्टी ऐस निकलेगा तुम ही बता उस बीचारे के पास ऑप्शन क्या है तुम उसे लाख री बतन ख़ा देती हो क्या वो नागराज सुबस्बस फाइल लेकर दिल्ली के लिए निकल जाएगा उसका होल बहुत पाउरफुल है तो आप क्या करें सूरी जी उस नागराज को हटा देना कर रहे हैं को इस वचने की जरुद नहीं है कट इमिडेटली कट इम आइसे कट इम आफ अरे इका क्या तुमने मैं उसका सिकार करने वाला था और तुमने उसको भगा दिया उस हिरन के पास अभी और भी वक्त है पर तेरा वक्त खत्म हो गया तेरी वज़े से जिस कलेक्टर ने आत्म हत्या की थी वो मेरा भाई था आज तेरा किस्सा खलास आमरा नहीं तुमरा दूसरों के लिए गड़ा खोदने वाले कभी न कभी उसमें खुद गिर जाते हैं तूने मेरे भाई की बदनामी करके उसे आत्म हत्या करने पर मजबूर किया मैंने दामू के सामने तुझे बदनाम किया और वो सोचता है कि तूसे मारना चाहता है अब तेरे दिन भर गए, देखता हूँ कि मेरे बिच्छाई जाल से तु कैसे निकलता है, चेक में अरे दामु कान का बहुत कच्छा है, पता निसने हमरे बारे में का बोला होगा, यह तो नेटवर्क का भी प्राब्लम है, तो दामु को फोन कैसे करूँ, इस पेड़ पर चाड़ता हूँ, नेटवर्क मिलेगा अरे पगला गए हो, इस तब धोखा है, साधीस है, उस अला संकरवा ने ड्रामा करके दामू को भड़का दिया है, ये मोल छो ए जाला फार के चिल्ला ना रहा हूं हमईरी बात समझ में नहीं आ रही है पुर्भक कही पांटनर्स के बीच प्रोग्लेम क्रियेट करने का सोच रहे ब्रोकर के प्लान ने काम किया या नहीं, लेट्स चेक इट आउ फिल्म खतम हो गई है ये प्रिस्टुक ऐसे कैसे मार दिया या मुर्डर तो आप ही ने प्लान किया था बाप ही पूछ रहे हैं मैंने का प्लान किया जड़ा ये सीन देख लो उस नागराज को हटा देना चाहिए दामा सोचने की कोई सरत नहीं, कठी इमेडेटली, कठी इमेडेटली अरे मेरे शेर कट करने के लिए का था, आज में काटने के लिए नहीं अमने जो मीनिंग समझा वो कर दिया, वीडियो कोट देखेगी तो अरेस्ट करेगी, दामू देखेगा तो मार देगा तो ये वीडियो देखो उस दामू और पार्टनस के भी जगड़ा करना के उनका शेर भी पहले लोगा ये तो गलत बात है वो लोग में दूत दूले हैं क्या, आल जी खीड़े है, और दामू दोन सब्सरे बंतर है कितना चालू हरे तु, हाई बजट मूवी की तरह ऐसे SD वीडियो कैसे रेकोड किया तुने ये सर्फ बाटरी बाकप नहीं, ये है चारजर प्लस टॉर्च प्लस MP3 प्लस अलाम प्लस रेकॉर्डर मेरा आइफ़ोन मेरे खिलाब यूज़ करके तुम्हें मुझे चीट किया, ये अगा है अन्याय को पैंट शर्ट पहना दूना तो तो तेरी तरह दिखेगा और जब मैंने रोका था तो मुझे कहा था अपने सजेशन अपने पास रखो अगर मेरी बात है नहीं मानोगे तो ये वीडियो यूट्यूब पर डालूँगा स्क्रिप्ट तो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है सर्थ अब बताओ मेरा असली नाम क्या है एंकाउंटर शंकर बी शाफ मिनिस्टर नागराज के हत्या के पीशे नकसलाइट्स का ही हाथ है जो हमें चांच से बता चला इस केस को और डीप स्टड़ी कर रहे है पूरी जानकारी जल्दी बताएंगे केस को क्या डाइवर्ट किया एस पी साब आपसे बहुत कुछ सीखना है लव यू सुनो तुम दूरो परसो सी आई साब ने मिनिस्टर को आई लव यू बोला था तो ऊपर निकल लिया था मतलब नेक्स्ट विकेट एस पी का गिरने वाला है मैंनिस्टर के साथ फोटो मिस कर दिया इसके साथ कही चलेते हैं चालों एस पी साब आपके साथ एक फोटो हो जाए मैने तामू कि हेल्प की इसलिए इस लिए इस मेमरी को स्टेव करना है इसलिए चाप एक पोटो लीदिये ना अभी लेता हूं थैंक्स बहुत अची बेली लिली वो सेर्फ वर्किंग टाइडल है औरिजिनली हाइदराबाद में वो बिली डान्स किया करती थी कॉलेज में पढ़ते समें क्लासमेट ने कहा कि तुम हिरोइन जैसी लगती हो तो वो मॉंबई भाग गई और कुछ बिक शॉट्स को उसने पटा लिया उन्होंने इसे सपने दिखा कर अपने सपने पूरे कर लिए प्रस्टेशन में आकर उसने बहुत कोशिश की लेकिन आखिर में उससे सी ग्रेट की फिल्में ही मिली ऐसी स्टार नहीं बन पाई तो वह ऐसी स्टार बन गई उसकी पॉपेलारिटी इतनी बढ़ गई थी कि उसके कुछ वीडियोज ने पूरे भारत के दर्शन भी किये इसी बीच उसकी मुलाकात दामोदर से हुई पौरन अपने पती से डिवोस ले लिया और जूटी एमोशनल कहानी सुना कर दामोदर को पटा लिया लॉजिक छोड़कर ड्रामा देखकर दामोदर इमोशनल होगे और शादी के लिए हां कर दी वैसे इस रॉकेट का इस्तेमाल किस पर करने वाले हो एस पी मलेकर जुन यो कांट वाई विकास ही इस गे क्या बकवास कर रहे हूँ डिपार्टमेंट में तो सब उन्हें रोमान्स किंग कहते हैं है ना हाँ सर डे नैट लड़कों को मेसेज बेशते हैं और महिने में एक बार बैकोग ज़रूर जाते हैं प्रोड़क्ट जब वीक होता है तो पबलिसिटी पीक पर होती है सिच्वेशन में सिंख होने वाली चार बाते बताता हूं सुन लो पानी वाले साफ में जहर नहीं होता गरजने वाले बादल बरसते नहीं भॉकने वाला कुत्तः कभी काटता नहीं और सारे साधू पंडित नहीं रहते जटके वाली बाते हमेशा confusion ही पैदा करती है फ्लाश बैक चिक करोगे तो clarity मिलेगी आज मेरा बर्दे है है एपी बर्दे है एपी बर्दे है एपी बर्दे है ज़्यादा दिमाग मच चलाओ मेरे बताय प्लान को फॉलो करो इस समय कुछ भी फॉलो करना मेरे बस की बात दिया सर्थ दोबारा मेरी बातों का टेड़ा जवाब दिया तो मैं क्या करूंगा पता है मेरे वीडियो ले जाकर दामु को दिखा दोगे एंकाउंटर कर दूँगा सॉरी कुरू जी अब जो बोलेंगे करूंगा ड्राइवर, मंदिर जाने का टाइम हो गया है जाओ जाकर गाड़ी निकालो हलो हलो लिली एह, कौन हो तो? मेरा नाम सुशीला है यह और को उल्लू मनाना मैं तुमारे बारे में सब जानता हूं शॉट अप, रॉंग नंबर रॉंग नंबर कहने से सच जूट में नहीं बतल जाएगा मैड़ और सच क्या है? तुम्हारा असली नाम बेली लिली है और तुम हैदरबाद के कलब में डांसर थी फिर मुंबई में भाग कराई और सीग्रेट फिल्मों में काम करने लगी मुंबई के काफी सारे बिजनेसमेन तुम्हें बहुत अच्छी तरह से चांद से आपको शायद कोई गलत फैमी हुई है आप जो कहरें वो सरासर जूट है जूट और सच का फैसला करने के लिए मैं तुम्हारे गर सीडी भेजू मैं दामुदर के साथ घर बसाने वाली हूँ फ्लीज मेरी जिंदी की बरबाद बत करो ऐसा ना करने के लिए मुझे दो करोड रुपए चाहिए दो करोड रुपए? समझ नियारा मैं क्या करूँ पैसे जुटाने के लिए मुझे थोड़ा टाइम दे दीजिए ओके मैं तुम में 20 घंटे का टाइम देता हूँ हर घंटे टच में रहूंगा बाई तो तुम बरी दीजिए तुम पहले डांस करते थी तुम मैं आठिक करते थी तुम को पता चल गया तो इस कथे को सब कैसे पता चल गया इसका भी मूब बं करना होगा यही तो मेरी परिशानी है सूरी जी आप कोई भी मामला संभाद लेते हैं बड़े-बड़े प्रोजेक्स आसानी से सेट कर लेते हैं मेरे छोटे से प्रोब्लम को सॉल्फ कर दीजिए आपको जो चाहिए वो मैं दूंगी प्लीज सूरी जी प्लीज तुरी रहाई चुट हो जाओ टको रहा हो ना मैं सब कुछ सॉल्फ कर दूँगा तुम दो रही हो तो मुझे भूना का रहा है करो मेरे बाइचे लो बाद सुनो लीली रोना है तो उस अरजुन राओ के पास जा करो वैसे भी तुम्हें घूरता रहता है तुम्हारी प्रोब्लम यू सॉल्फ कर देगा अलो मैं हूँ सुशीला सुशीला बेवी वाट प्लेजट सब्राइज मैं एक प्रोब्लम में भस गई हूँ तेल मी बेबी, वोट्स यू प्रोब्लम कोई मुझे ब्लैकमील कर रहा है हर घंटे मुझे फोन करके कह रहा है कि अरजन्टी दो करोर रुपे चाहिए नहीं तो मुझे मार डालेगा क्या करू कुछ समझ नहीं आरा प्लीज हेल्प मी, SP जी अरे मैं हूँ ना, लेकिन ये इश्यू दामू को पता ना चले, ये मैनेज करना मेरा काम है ट्रस्ट मी, धंकिय देने मारा तुम्हें हर गंटे फोन करने वाला है ना टाइम वेस्ट मत करो, 15 मिनट में मैं तुम्हारे घर पहुंच जाँगा एक घंटे में तुम्हारा काम हो जाएगा टोंट पैनिक प्लीज, आम कामिंग ए सूरी, उस SP के क्वेश्चन और लेली के अंसर्स मिक्स करके एक ट्राक रेड़ी करके दामो को सुनाना है, तुम ध्यान से लीड करना वीशार, वीशार, शटर कोड से क्लियरंस आते ही प्रोजेक्ट के काम जल से जल खत्म करना होगा अरे ये, क्या कर रहा है, सूरी चुप कर रहा है अरे, खड़े होकर मेरी शकल के देख रहे हो, फोन कॉल के रिखॉडिंग इसे सुना, नहीं सर, उसे नहीं होगा सर, तो इससे नहीं होगा, तो इससे जद्धा शर्म नहीं हो सकता मैं, इतना सीम क्रीएट कर दिया, दामू भाई क्या सौचेंगे, शंकर, आखिर हुआ क्या ह प्लीज मुझे कुछ मत करना, मैं तुम्हारे हाथ चोड़ती हूँ, प्लीज मुझे छोड़ दो, प्लीज मुझे जाने दो, सुषिला, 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 दर्मादा क्खोलो, क्या होगा यहा, तुम टाइम पर आगा, इसलिए मैं बच गई, बरना मैं किसी को मुझो दिखाने लायक नहीं रहती, क्या कर रहा था कोई मेरी तरह दिखने वाली एक लड़की ने एक गंडी फिल्म में आक्टिंग की है उन डीवीडी को लाकर तुम्हें दिखाऊंगा क्या कर मुझे डराकर मुझसे बत्त मेज़ी करने की कोशिश कर रहे थे जब मैंने मना किया तो यह दामू यह जूट मैंन कहा नहीं कर सकता है कितनी बार मेरे सामने ही लड़कियों को गेस था उसमें बुला चुका है तो ओ दामू ओ सिर्फ पॉब्लिस सिटी एदे इस नो पॉसिबिलिटी लोगों को दिखाने के लिए कि मैं स्ट्रीट हू सच में मादा स्वेर आम गे आम गे आम गे आम गे आम शेयतान की तरह मेरे पीछे पड़ा था और अब तसने पुरी स्टोरी चेंज कर दी इस पे विश्वास मत करो दमू मुझ पर वरुसा करो या ना करो लेकिन इस पे बिल्कुल मत करना शीज था थार्ट ग्रेड लीडी तो मुझे क्या मारेगा उससे पहले मैं ही तेरा इंक देखा न शेंकर मैंने अपनी जिंदगी का सुपा सिकर्ट बता है फिर भी मुझ में भरुसा नहीं किया उस थार्ड लेडी की बाते मान रहा है किसी का भला करने निकले तो भी पुरा हो जाता है जो गलती में चाहकर भी नहीं कर सकता उसका प्लेम भी मुझ पर लाइफ इ अब दामु को कैसे बचाओं क्या कह रहे हो सूरी जी मैं जगा हूँ वह एस पी कह गया क्यों दामु का एंकाउंटर करवा देगा गुस्से में लोग सौ बाते कहते हैं लेकिन दर्स पीस तो करी देती ना जो रेप कर सकता है वो एंकाउंटर ने कर सकता जा चुक कीजे अज़से मेरा मतलब यह था कि अधर लेडिए अट्रैक्शन बहुत डेंजरस होती हैं मैक्सिममूम मर्डर्स का रीजरन लड़कियां होती हैं रिसेंट्ली हुई एक क्राइम स्टोरी सुनाता हूँ सुरेश और रमेश दो बेस्ट फ्रेंड्स हुआ करते थे रमेश की भी आपकी तरह एक गर्ल्फ्रेंड थी सुशीला मैडम की तरह वो लड़की भी बहुत सुशील थी लेकिन पुरी नजरवाले सुरेश की आखें उसको ही नूर हीरे पर पड़ गई उसने धमकी दी कि मेरी इच्छा पूरी नहीं की तो मैं तुम्हें बदनाम कर दूँगा जब लड़की ने बात नहीं मानी तो उसने जबरदस्ती करने की कोशिश की उसी वक्त रमेश ने इंट्री मारी जरूरी नहीं कि इस केस में वही हो लेकिन आज का लोगों का क्या भरोसा देखा न सूरी भाई कितना गलत हुआ आज तामोर मेरे बीच कितनी गहरी दोस्ती थी एक दुसरे का हाथ पकड़ कर चलते हैं अब ये बात बाहर निकली तो मेरी इस्जत का क्या होगा इस तका लेता हूं सूरी भिया लेकिन एक बात सोची उसने मुझे फोन करके बुलाया ही क्यो और इसे फसाया ही क्यो मैंने उसका क्या भी गाड़ता शाय कोई और इसके पीछे है पुलीस वाले होना इसलिए करेक्ट गैस किया इस सब के पीछे मैं ही हुआ कलेक्टर भरत मेरा भाई का यूमन राइट्स ऑफिसर के मुर्डर की रिपोर्ट उसने तुझे और उस मिनिस्टर को दी थी और मिनिस्टर का खेल दामुने खत्म कर दिए तेरा टाइम भी आ चुका है तू ही मेरा अगला टार्गेट है तू मुझे मारेगा ये बात अगर दामु को पता चली तो तू मरेगा मेरा फोन का है क्या सूरी जी जहर देकर मार दिया मैंने नहीं मारा असल उस दामरे टीफिन भेजा तो मैंने उसके सामने रख दिया भेजा उसने पर खिला है तो तुमने था मैं विडियो रेकॉर्डिंग दिखाऊं क्या जरुरत नहीं है एक ही काम तो ठीक से करते हो थांक्स यार शक्की सुई को मोड देने वाली पोस्ट माटम की रिपोर्ट कल रात हमारे स्पी अर्जुन राव की लाश की जाच की गई तो डॉक्टेस ने एक्सेसिव फूर्ड पॉइजनिंग का कारण बताया है दुर्गा एस्पी का मर्डर तुमने किया यह तो दामु भाईया को भी पता नहीं चला है अट्स ओफ लव यू लगता है मूर्थी साब के लिए गदाद तयार है ना तुम्हें कबसे उनकी लाइफ में जब से मैं अटर हुआ है आपका हाल तो मुझ से भी ज्यादा बुरा लगता है फिर तुम्हारा हाल और भी बुरा करता हूं वो कैसे उस मिनस्टर को तुमने एक फाइल दी थी ना वो थाने क जरूतों के लिस्ट बताई थी। उसने तुम्हारा इस्टमाल करके डामू को जरी ये मिनिस्टर को मरवाया। अब तुम्हारी बारे हैं। अब एक कंसल्टन्सी से बैलेंशीट आई है। तुने जो इंवेस्मेंट के लिए टिप्स दिये थे वो सारे के सारे घलत थे साले। मुझे पांच करोड का नुक्सान हुआ है। अगर ये बात भाई को पता चली ना तो हम सब गए है। मैं फिर शेर मार्केट में पैसा कवा दिया। क्या शेर्स ? मैंने तो नहीं खरी दे। सच सच बता। आपको गलत फैम ही हुई है। तिर ये क्या है। मज़ाच है। पैसे डूप गए। शेर में कभी पैसे आते हैं कभी जाते हैं। इसमें इतना टेंशन क्या ले रहे हैं। आज करोड जाएंगे तो टेंशन नहीं होगा। कैसे रिकवाद कर रहा है मैं जानता हूँ। कूल रहा हूँ। जलती खुद करके आप पे कुछ लाके गया वो। चुप रही है सूरी जी। आप जैसा आदमी तो मैंने आज तक नहीं देखा। एक तो ये लेटर इनको दिखाया उपर से और जगड़े करवार हैं। आप में कोई शरम हाया है कि नहीं। ये कोई छोटी बात है बोलो। आज करोट इन्वेस्ट करने से पहले से पूछागा ने। आज ये हुआ कल कुछ और भी हो सकता है। मैं वेलू शरू हूँ। इसलिए कह दिया। अरे तुरगया परेशान मतो। आज गवाया है कल कमाले न। वही तो सूरी साब भाय को बीपी का प्रॉब्लम में ये सोचकर ये बात उनसे चुपाई थी मैंने। सही किया। पैसे डूब गए सुंतर परिशान हो जाते हो। ये सोचो वह पैसे वापस कैसे कमाऊगी। सूरी भाई आप एक काम करो। आपने शेर मार्केट में कितने पैसे कमा है अपनी एजनसी का नमबर ही हैं दो। रिक है मैं अपने बेस्ट शेर प्रॉकर को कली तुम से मिलने को बोलता हूँ। सूरी जी को मैंने करोड़ों कमाने में मदद की है। मेरी टीब सक्सर 90% करेक्टी होती है। पहले हम छोटे अमांट्स में इन्वेस्ट करेंगे। फिर रिजल्ट देखकर आप नेक्स्ट आपले में ना। यह अचने भी कौन है। अग तुरका उससे क्या बात कर रहा है। इसे रहा हैं। कि दामो भाई भागया कि आंट मिश्वा हम परिशान दामो मिश्व गञया दुरक परिशान होगा पुलिस बाज़े हो कि यांद शि्ट्रिक अब्जोर दुरका रंशोर ने होसाँ में को pari मतलब मैंने जो सोचा था वो आज सच हो गया है तुमने क्या सोचा था मेरे भाई बताता है फिर जल्दी बोलो ना दुर्गा दामू को मारेगा ताकि दामू की सारी दौलत उसके नाम हो जाए और मेरे शेर किसको मिलेंगे दुर्गा पर लेकिन उसके कुछ भी करने से पहले आपको ठोस कदम उठाने होंगे दामू भाई क्यूंकि वो आपसे खतरनाख बन चुका है जमीन जायदाद और पैसों के लिए कोई कुछ भी कर सकता है ये बस आज तक मैंने सुना ही था अब देख भी लिया कि इस बात में कितनी सच्चाई है आपको दिखा देना चाहिए कि आप दुनों में बड़ा चाहिए कौन है भाई आखिर तुम्बर हमला किस ने किया बोलो भाई किस ने तुम पर अटेक किया था आप सिर्फ नाम बताओ मैं उसे मार डालूगा कौन था बताईए तू बता तू बता आप ऐसा चुप क्यों खड़े हो मुझे बताईए कौन था वो आपको असाब सुंगया है क्या बोलते क्यों नहीं बताईए वो कौन था बताईए अवारा कुट्टे की तरह भॉंकना बंद कर वो अटाक मैंने ही करवाया उस यूमन राइट्स आफिसर को तूने ही मारा था ना उस मिनिस्टर और एस पी को किसने फसा कर मरवाया था ये समझ जा क्योंकि अब तेरी बारी है एसे दे क्या रहे हो भाई मार डालो साले को मार डालो अगर इसे नहीं मारा तो यहामें मार डालेगा ये जिन्दा नहीं बचला चाहिए भाई मार डालो इसे मार डालो आप एसे घूर क्या रहे हो इसे मार डालो मार ना हो का इसे मारो इसे तुमने बिल्कुल सही कहा था अगर इसके बाते सुनता तो इमोशन्स में पहे जाता अब मेरा गोई दुश्मन नहीं बचे प्रभा, सर डेटाबेस नारायन की इंफोमेशन की वज़े से हम सब को ट्राप कर पाए ये पैसे उसे दिका ठांक्स के छोगे सी सोरी ये क्या कर रहे तो और ये तो अ कि मास्वित आप. सोरी जाहे जो भी बातो बैट कर सेट़क्षयार कर सकते हैं दिल दोटो हमें? इस दिल नी सोरी को क्या समझे रख़क है तुने है सबके सथ फुटबॉल भैठेल जाओ तुने मेरा डेटा शंकर को तिया तो वो मेरे सथ फुटबॉल खिलने लगा तुमारी वजह से कितने जाने के पता है उस पेचारे कुछ ना जानने वाली मिन्स्टर पर शक्र राकर डामो के हाँ तुम्ने उसे परवा दिया औ अगर तेरी वजह से मेरा बढ़ हुआ ना तुमाय तुझे जिन्दा ले छोड़ू का ए चल रहे तेरा सारा डेटा डिस्ट्रॉय कर गया पर अपना सारा डेटा मुझे दे गया आई विल सी यूर एन्ड कि अधिया बढ़ेगार और या इसलिए मैंने सारी सचाइद दामो को बता दियाए लेकिन आपके बारे में कुछ नहीं बताया उनको कहा सब कुछ सूरी नहीं करवाया है दामू ने मुझे फॉरस के स्थाउस भूला है, उससे अपनी नए प्रिजिट का भाना बनाओगा और अपनी जान बचा कर यहां से भाग जाओगा, वरना नेक्स्ट मटर मेरा होगा, यह सनिस्ट ने, तु एरपुट जाके तैयरिकर में पहुंचता हूँ अगर यह दामू के हाथ लगया तो इससे कच्चा चबा जाएगा आउ सुरी साब, बैठो, क्या बात है ते दिर बुला है? कुछ नहीं मुझे सुबह एक सपना आया था वो तुम्हारे साथ शेयर करना चाहता हूँ अच्छा, सुबह आने वाले सपने सच होते हैं, क्या था बता हूँ पूरी तरह से भरोसा करके उस हाथी को मार डाला, मार डाला, मार डाला, मार डाला, मार डाला अच्छा, मार डाला, मार डाला, मार डाला, मार डाला अच्छा, वह भी वह सला सैटिस्फ़ें नहीं हुआ, आखिर में चीते पर भीलजाम लगा दिया बेवकूफ शेयर को पीछे क्या हो रहा है पता भी नहीं चला और उसने अपने भाई की तक अच्छा, मार डाला, मार डाला, मार डाला, मार डाला, मार डाला इस उम्र में यहां से भाग तो नहीं पाऊँगा, जान की भीक मांगना ही ठीक रहेगा अब क्वेशन आंसर रहो इस सपने में शेयर कौन था? गुड और हाथी? मिनिस्टर नागराज वेरी गुड तो फिर जुहा? एस पी अर्जुन एक्सेलेंट, पीकॉप सुशीला चीता दूरचा अमेजिक लास्ट और फाइनल क्वेश्चन गीदर कौन था? गीदर के बारे में जानकर क्या करोगे? उसके पिछी डाइनसौर भी है कोई डाइनसौर नहीं है वो तो स्पीलबग की क्रियेशन है और यह उस गीदर की मैनिपुलेशन आप इससे बात यू कर रहें भाई? मात डालते इसे नहीं, ऐसे नहीं इसके मात इतिहास बन जानी चाहिए इसको दी हर एक चोट के पीछे एक कंसेप्ट होगा पहली चोट पर ही चहरा बदल जाना चाहिए दूसरी चोट पर करदन तूटे पर यह मरे ना तीसरी चोट तो ऐसी जगह पर दूँगा कि लोग कभी नहीं भोलेंगे अब मैं जिन्दा क्यों हूं सोचकर तडपना चाहिए इसको मुझे मार डालो मार डालो कहके भीख मांगे यह हमसे और तब अपना पंच बनाकर ऐसी चोट मारनी है कि इसके पंच तत्व शरीर से निकल कर हवा में जाए तब हम उसे देखकर खुश हो जाए मौत को तरसेगा तू हर पल यू तडपेगा तू फिर भी नवी मर पाएगा तू यह अंग्रेजी फिल्मों की तरही से मारते हैं क्यों भाई? हमारे रामगुपाल वर्मागी फिल्म है इंग्लिश फिल्मों से कम है क्या? इसके हाथों को जूस मशीन में डाल देते हैं चाह तो इसे जिन्दा जमीनमें गार देते हैं या फिर सीने पर ड्रिलिंग मशीन चला देते हैं है इगलिश फिल्म के डिवीडी लाओ रेफरंस के लिए देखते हैं, उन्हें समझते हैं फाइनली इसके मुर्डर वीडियो को 5D से शूट करके यूट्यूब पे डाले। ए की दर्ड, भयानक है ना, जब तक वो DVDs लाता है तब तक कुछ टाइम पास करते हैं। क्या कर मैंचल? तूने मुझे खूब नचाया, तू नाचेगा और मैं देखूँगा। और अगर तू रुका तो तुझे उसी वक्त ठोक दूँगा। म्यूजिक पे तेरे कदम धिरकने चाहिए और अगर बल हो गए तो तुझे रिजल्ट पता है, ओके? ओके! हसना है हसलो हसलो, रोलो रोलो प्यार है तो बोलो बोलो राज़ दिल के खोलो खोलो जो करना करो करो हम से भी डरो टरो जो कहना कहो कहो वरना ये सहु सहु जो दिखा हमें तेरा दुछुली जटा जाके उससे जरा-जरा खुशियों में सबको सुख बात दो दुख में हो जो इसके दुख बात दिलो तूज़े कैसे मारने का सोचा था मैंने तू ऐसे नहीं मर सकता है, तू ने क्या सोचा इस गधे में इतनी अकल है कि ये प्लान बना सके जिस कलेक्टर भरत ने आत्म हत्या की थी वो मेरा भाई था, उसके गम में मेरे पिता ने रात दिन आसु बहाए पार्टनर्स को तेरे हाथों मरवा कर वही एविडेंस बना कर तेरे नाम का शूटेट साइट ओर्डर लेकर आया हूँ मैं और्डर ना भी मिलता तो भी मैं तुझे मार देता लेकिन लीगली मारने का मज़ा ही अलग है तेरा किस्ता खलास सब लोग सुनो, इसको मेरी आफों के सामदे मार के यहीं जला दो बाई बाई ए ए ए ए ए इ ए वख झाल की अ Fighter खर ऑग ऑन स्टार्ड एकल हुए, अ शाट छी मेंट सा caregiver काह дома वह वच खर लेकला यू ऑटजो जयो, अह गरा दो ज्मेब इंड सान्ट, काहीं सान्ट, ही जॉतरा dad everything सुर्ष चिसा हताता ले अ वह य भाया है इंढए जयार... इंढए नहेढ़... इंढए रहेढ़... इंढए बदिवाभ... इंढाएं गोजिस्ट आंए... मॉईर लग बड़र वाँ जगर, मुझे बत पारो, तुम्हें जो चाहिए मैं दूँगा, तुम जो भी कहोगे मैं करूँगा, असल में हमारे कलेक्टर सब बहुत अच्छे इंसान थे, उनकी बीवी एक देवी थी, उनके परिवार की जूटी बदनामी करके उनके आत्मत्य का कारण मैं ही था, मैंने सब के सामने अपनी गलती मान ली है, अब तो मुझे छोड़ दो, मैं इस शेर कोई नहीं, इस देश को छोड़ कर चला जाओंगा, डिसाइड तो आप डिमॉक्रसी करेगी, इस ने जो हरकते की हैं, उसके लिए डिपार्टमेंट ने इसे फागल कुत्ते की तरह कोली मारने का ओर्डर दिया है, अगर आप मैंसे किसी को ये गलत लगता है, तो हाथ उठाईए, मैं इसे छोड़ दूँगा, तुम्हारे पा मेरे पाट्टस आगे, शाबाश, है, सी आई, एक हाथ उठेगा तो काफी होगा कहा था ना, मेरे पास तो तीन-तीन है, है, चलो हाथ उठाओ, हम तुम्हें या बचाने के लिए नहीं आए हैं, हम तुम्हें बाइबाई के नहीं आए हैं, तोरी गुम चुकी है भईया, सा मैं तो बेवोकुफ इंसान हूँ, मैंने बहुत खलतियां किये, लेकिन आपका दिल तो बड़ा है ना, किस्सा खलास सलेक्टर भरत की केस में एक नया खुलासा हुआ है, जिन आरोपो की बज़े से उन्हों ने और उनकी बीवी ने आत्म हंद्या की थी, वो सब जूट है और मेबुनिया साबित हुए है, सरकार ने ये खोशित किया है कि वो बहुत ही इमानदार और काबिल ओफिसर थे, बच जी मुझसे भी गलतिया हुई है, आप मुझे कैसा देंगे, तुमने तो हमारे डिपार्टमेंट की मदद की है, इसलिए हम तुम्हें इस केस से बाहिजद बरी करने, आप पहानो, पहानो गुरुजी, अरे दक्षिना मरती, येलो बीबी के टैबलेट्स, मेरे तरफ से दक कि अबिसे तुमेरा